हेलो, नमस्कार, जय हिंद मेरे दोस्तों। आप में से ज्यादातर स्टूडेंट्स ग्रुप वन में कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग भी मुझसे पढ़ चुके हैं। आप जानते ही हैं कि मेरी क्लास को पढ़ने का एक फंडामेंटल रूल है, और वो ये कि आपको सारी बातें लिखनी पड़ेंगी। लिखने से ही बात ज्यादा अच्छे ढंग से समझ में भी आती है और ज्यादा देर तक आप उसको याद भी रख सकते हैं और एग्जाम में आप उस अच्छे ढंग से रिप्रोड्यूस भी कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करने जा रहे हैं financial management and economics for finance, CA inter group two का पेपर नंबर एट। इससे पहले कि मैं आपको यह बताऊं कि हमारे सिलेबस में कितना कंटेंट है, प्रैक्टिकल कवरेज कितनी है, थ्योरेटिकल कवरेज कितनी है, आइए कुछ बातें, ये जो पेपर है इसका जो नाम है financial management and economics for finance के बारे में बात कर लेते हैं। और जैसा कि आप जानते ही हैं मैं क्या करने वाला हूं, मैं अगर अपना पेन उठा रहा हूं, अपना मार्कर उठा रहा हूं, तो आप लोग भी देरी ना करें, कॉपी खोलें, अपना पेन उठाएं और लिखना शुरू करें। आप जानते ही हैं कि लिखते लिखते मैं बीच में रुकूंगा और जो भी बात मैं आपको लिखवा रहा हूं उसका डिटेल्ड और कंसेप्चुअल एक्सप्लेनेशन होगा ही होगा। तो आइए शुरू करते हैं। कॉपी पेन तैयार करिए। पेपर का नाम आप लिख लीजिए, financial management and economics for finance. Very good ji. So point number one, point number one की हेडिंग मैं लिख रहा हूं, आप भी लिखिएगा, फाइनेंशियल मैनेजमेंट। स्टूडेंट्स, आपका ये जो हंड्रेड मार्क्स का पेपर है उसमें जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट है उसकी कवरेज है सिक्सटी मार्क्स की। आप कहेंगे वो तो ठीक है, पर जैसे कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटिंग की पहली क्लास आप याद करिए, उसमें हम लोगों ने एक एक शब्द को कैसे पकड़ा था। कॉस्ट क्या होता है, मैनेजमेंट क्या होता है, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग ये सब्जेक्ट किस पर्पस के लिए बनाया गया है। आइए सबसे पहली शुरुआत हम यहीं से करते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट नाम का जो सब्जेक्ट है इसका बेसिक मीनिंग क्या है। आज की क्लास के बाद कोई आपसे पूछे कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट को आप कैसे डिफाइन करेंगे, तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट की एक बढ़िया सी डेफिनेशन आपकी जुबान पर होनी चाहिए, आप सामने वाले को समझा सकें कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट बेसिकली क्या होता है। अच्छा, आप ऐसा मत सोचिएगा कि मैं आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट का थ्योरी का नोट लिखवा कर दे रहा हूं। नो, नेवर। यह बात आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमेशा थ्योरी के नोट्स को मैंने अलग ही रखा है। एग्जाम में जो थ्योरी के क्वेश्चन का आंसर लिखना होता है उसकी प्रिपरेशन का लेवल एकदम अलग है। जो बुक्स आपको दी जाएंगी उसमें ब्लैंक पेजेस हैं ताकि थ्योरी के नोट्स को आप लिख सकें। हमेशा थ्योरी मैंने क्लास में लिखवाई है, कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटिंग में भी और फाइनेंशियल मैनेजमेंट और इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस में भी मैं यही काम करूंगा। लेकिन यहां पर आइए फाइनेंशियल मैनेजमेंट की एक जनरल डेफिनेशन से शुरू करें। आप मेरे साथ लिखिएगा जरूर, इन सिंपल वर्ड्स। अगर मैं बहुत ज्यादा टेक्निकल लैंग्वेज का इस्तेमाल ना भी करूं और बड़े सीधे सरल भाषा में बताऊं कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या होती है, तो आप इसको लिखेगा in simple words, financial management is the procedure. दुनिया में कोई भी मैनेजमेंट क्यों ना हो, होता वो प्रोसीजर ही है। अगर आपको अपने वर्कर से काम करवाना है तो ये अपने आप में एक एक्टिविटी है या प्रोसीजर है। आप जानते हो मैनेजमेंट की बड़ी सीधी सी डेफिनेशन है कि जब हम वो काम जो करना हमें चाहिए पर हम किसी और से करवा लेते हैं, बेसिकली वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट की डेफिनेशन में जाता है। लेकिन ये मैनेजमेंट की डेफिनेशन को अभी थोड़ा परे करिए और सोचिए कि मैनेजमेंट यानी काम को अच्छे ढंग से कैसे करा जाता है। ये जो मैनेजमेंट की डेफिनेशन है कि काम बढ़िया ढंग से कैसे होता है, जब इसके साथ फाइनेंस टर्म जुड़ जाता है तो इसकी क्या डेफिनेशन निकल कर आनी चाहिए। Financial management is the procedure which is executed for the purposes of managing the financial matters, managing the financial matters of the organization.
ओके, आप किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में क्यों ना बात करें, भले वो सोल प्रोप्राइटरशिप कंसर्न हो, पार्टनरशिप फर्म हो, कंपनी हो, कोई नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन क्यों ना हो या गवर्नमेंट ही क्यों ना हो, ये सारी की सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। तो आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के जब फाइनेंशियल मैटर्स को मैनेज करते हैं, उनको हैंडल करते हैं और उसके लिए आप एक सिस्टमेटिक प्रोसीजर अडॉप्ट करते हैं, तो सिस्टमेटिक प्रोसीजर को कहते हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट। आप देख सकते हैं हमने इसकी बड़ी सिंपल डेफिनेशन दी है, लेकिन अभी मैं इस डेफिनेशन को आगे बढ़ाना चाहूंगा। इसी के आगे लिखेगा, this procedure is adopted, this procedure is adopted for improving the financial health, for improving the financial health of the organization. Students, हमने कितना बढ़िया टर्म पिक करा है, हेल्थ। आप हेल्थ का मतलब क्या निकालते हैं? जैसे जो मेरी फिजिकल हेल्थ है, फिजिकल हेल्थ जिस तरीके से फिजिकल हेल्थ को अच्छे लेवल पर मेंटेन करने की रिक्वायरमेंट होती है, जिसमें आप अपने शरीर के इम्यूनिटी के बारे में भी बात करते हैं, उसी तरीके से बिजनेस की एक फाइनेंशियल हेल्थ होती है। जैसे हमको अपने शरीर की हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए कसरत करनी पड़ती है, जिम जाना पड़ता है, सुबह जल्दी उठना पड़ता है, एटसेट्रा, और बड़ी सारी एक्टिविटीज होती हैं। उसी तरीके से किसी बिजनेस की जो फाइनेंशियल हेल्थ है, उस फाइनेंशियल हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए बिजनेस के बाद जितने भी फाइनेंस हैं, हमें उन फाइनेंस को अच्छे ढंग से मैनेज करना पड़ता है, अच्छे ढंग से हैंडल करना पड़ता है। तो उस सिस्टमेटिक प्रोसीजर को जिसके तहत हम फाइनेंसेस को मैनेज करते हैं, उस पूरी एक्टिविटी को फाइनेंशियल मैनेजमेंट का नाम दिया गया है। तो आप देख सकते हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट की कितनी सिंपल डेफिनेशन आपके पास है। तो अगर आज की क्लास के बाद कोई आपसे पूछे कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या होता है, तो आप क्या जवाब देंगे? आप ये कहेंगे कि ऐसी कोई भी एक्टिविटी जिसमें हम ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंसेस को मैनेज करते हैं ताकि उस ऑर्गेनाइजेशन की जो फाइनेंशियल हेल्थ है उसको इंप्रूव किया जा सके, उसे बढ़िया किया जा सके, ऐसे सिस्टमेटिक प्रोसीजर को हम लोग फाइनेंशियल मैनेजमेंट के नाम से जानते हैं। बताइए, क्या आपको यह सिंपल डेफिनेशन समझ में आई कि नहीं समझ में आई?
देखो, आप ये कह सकते हो कि सर डेफिनेशन मोटे तौर पर देखें तो समझ में आ गई, लेकिन एक शब्द मैं पकड़ना चाहूंगा और मैं चाहूंगा कि उसके ऊपर थोड़ी डिटेल डिस्कशन होनी चाहिए। वो शब्द कौन सा है? वो है फाइनेंशियल हेल्थ। जैसे हम कहते हैं कि हमारी जो फिजिकल हेल्थ है वो अच्छी है या बुरी है, इसके कुछ इंडिकेशन होते हैं। जैसे अगर कोई ये कहे कि भाई हल्का सा मौसम बदलता है और मैं बीमार हो जाता हूं, तो ये मेरे फिजिकल हेल्थ के बुरे होने को इंडिकेट करता है। उदाहरण एकदम सही तौर पर आपको समझ में आ रहा है। उसी तरीके से जो कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ है उसके कुछ इंडिकेटर्स होते हैं। आपका फाइनेंस सही ढंग से मैनेज हो रहा है या नहीं हो रहा, इसके कुछ इंडिकेटर्स होते हैं। तो अब मैं डिस्कशन को थोड़ा आगे बढ़ाऊंगा और आपको यह बताऊंगा कि कंपनी के फाइनेंस के सही या बुरे होने के वो कौन से इंडिकेटर्स हो सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं आपने इतना सब लिख लिया है। मैं अपनी स्क्रीन में से इसको थोड़ा सा ऊपर उठा लेता हूं जी। पॉइंट नंबर वन हो चुका है, वेरी गुड। चलिए पॉइंट नंबर टू की हेडिंग है, बड़ी इंटरेस्टिंग हेडिंग मैं डाल रहा हूं, आप भी मेरे साथ लिखिएगा, फाइनेंशियल हेल्थ इंडिकेटर्स। ओके, तो स्टूडेंट्स अब हमारे सामने सवाल ये है कि कंपनी के फाइनेंस को ठीक ढंग से मैनेज किया गया या नहीं मैनेज किया गया, इसके क्या-क्या इंडिकेटर्स हो सकते हैं। इस कंटेक्स्ट में मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स देना चाहूंगा। आप मेरे एग्जाम्पल्स को समझेंगे तो आपको फाइनेंशियल इंडिकेटर्स समझने में कोई खास परेशानी नहीं होगी। आप लिखेंगे, if one has to arrange the funds, मान लीजिए कि बिजनेस को चलाने के लिए आपको फंड्स की रिक्वायरमेंट है। मान लीजिए बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए आपको फंड्स की रिक्वायरमेंट है। एक सिंपल से इंडिकेशंस आपको दे रहा हूं। Following questions may come across.
Following questions may come across. भाई अगर कोई ये कहता है कि मैं मान लो एक नया बिजनेस खोल रहा हूं, उस बिजनेस को खोलने के लिए मुझे 15-20 लाख रुपए की आवश्यकता है, इसका मतलब मुझे फंड्स चाहिए, बिजनेस को फंड्स की रिक्वायरमेंट है। तो बिजनेसमैन के दिमाग में किस तरीके के सवाल उभर कर आ सकते हैं, आप प्लीज मेरे साथ उन सवालों को समझिए, आपको यह पता चलेगा कि ये फाइनेंस के इंडिकेटर्स, फाइनेंशियल हेल्थ के इंडिकेटर्स किस तरीके से हो सकते हैं। Number one, whether to use own funds or borrowed funds. Students, आप जानते हैं मैं एक एक करके इन सभी सवालों को उठाऊंगा। आप अपने आप को ना बिजनेसमैन की जगह लाकर सोचिए। आप एक नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, जैसा कि मैं एग्जांपल दे रहा था कि आपको 20-25 लाख रुपए की आवश्यकता है। मान लीजिए आपके पास वो 20-25 लाख रुपए हैं या आपके पिताजी के पास हैं, और आपको ऐसा लगता है कि मैं अपने खुद के पैसे या अपनी फैमिली के पैसे उसमें इन्वेस्ट कर सकता हूं, मेरे पास पैसे हैं बिजनेस को शुरू करने के। पर अगर आपके पास इतने फंड्स नहीं है तो ऑब्वियसली आपके दिमाग में बात ये आएगी कि क्या मैं बैंक में जाके लोन ले सकता हूं, क्या मैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन ले सकता हूं, क्या मैं गवर्नमेंट की किसी स्कीम के हिसाब से लोन ले सकता हूं। तो पहला सवाल आपके दिमाग में आएगा कि क्या अपना पैसा बिजनेस में लगाना ठीक है या उधार का पैसा बिजनेस में लगाना ठीक है। इस पर आप ये कह सकते हैं कि सर अगर हम अमाउंट को बोरो करेंगे, लोन लेंगे, तो लोन पर इंटरेस्ट देना पड़ता है, और अगर हम अपना पैसा बिजनेस में लगाएंगे तो अपने पैसे का इंटरेस्ट थोड़ी देना पड़ता है। बच्चे यहीं पर आकर फाइनेंस की आपकी खराब नॉलेज रिप्रेजेंट हो सकती है। मान लो ये बात आपने किसी पढ़े लिखे आदमी को कह दी जो कि थोड़ा बहुत फाइनेंस समझता है, तो आपकी ना समझाई, आपकी ना समझी वहीं से जाहिर हो जाएगी। आप मुझे एक बात बताओ, अगर आपका खुद का पैसा बैंक में पहले से पड़ा हुआ है, फिक्स डिपॉजिट में पहले से पड़ा हुआ है, तो क्या आप जानते नहीं कि वो फिक्स डिपॉजिट पर आपको 6, 7, 8 परसेंटेज कुछ इंटरेस्ट मिल रहा है?
अगर आपने कहा कि मैं फिक्स डिपॉजिट से पैसा निकाल लूंगा तो क्या वो इंटरेस्ट आपका सेक्रीफाइस हुआ कि नहीं हुआ? बताइए, ईमानदारी से बताइए। तो आप ये कैसे मान सकते हैं कि अगर बिजनेस में आपका खुद का पैसा लगता है तो उसकी कोई आप कीमत नहीं चुकाते? अरे आप इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट भी अभी थोड़ी देर में आने वाला है, क्या आपने उसमें अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जैसा कंसेप्ट कभी नहीं पढ़ा है? जरूर आपने सुना होगा। भाई अगर बिजनेस में अपना भी पैसा लगता है तो उसमें हमको कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ता है। वो इंटरेस्ट जो पॉसिबली हम अर्न कर सकते थे, हम उसको कमाने का मौका हाथ से जाने देते हैं, इसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। तो इसीलिए आप ये पहली बात अपने दिमाग से निकालिए कि जो आदमी बिजनेस में अपना पैसा लगाता है उसकी कोई कॉस्ट नहीं होती है, उसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती। हाँ, आप ये कह सकते हो कि जी जो मेरा खुद का पैसा है, मान लीजिए मैं बैंक में जो मैंने इन्वेस्ट कर रखा है उस पे मेरे को आठ परसेंट इंटरेस्ट मिलता है, लेकिन अगर मैं किसी से लोन लेता हूं तो मुझे बारह परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो बच्चों फिर आप फैसला लीजिए। ऑफ कोर्स तब आप कहेंगे कि मैं बिजनेस में पैसे उस तरीके से इन्वेस्ट करना चाहूंगा कि जिसमें उसकी कॉस्ट मुझे कम से कम पड़ती हो। ये हुई ना बात, इसलिए तो आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ाया जा रहा है। जब कभी भी आपको ऐसा लगे कि फंड्स अरेंज करने का एक ये ऑप्शन हो सकता है, एक ये ऑप्शन हो सकता है, ऑब्वियसली आप फंड्स को वैसे अरेंज करोगे जिसमें कॉस्ट का इन्वॉल्वमेंट कम से कम हो। तो सोचिए जब कभी भी पैसों की जरूरत पड़े और आपको यह फैसला लेना हो कि अपना पैसा इस्तेमाल करना है या बोरोड फंड्स का पैसा इस्तेमाल करना है, तो कंपेयर करिएगा अपने पैसे को इस्तेमाल करने की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितनी होती है और बोरोड फंड्स को इस्तेमाल करने का इंटरेस्ट कितना देना पड़ता है। इसमें जो भी आपको कम कॉस्ट का फैक्टर नजर आए आप उस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। बात समझ में आई कि नहीं आई? इसका मतलब अब आपका जो दिमाग है वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के थॉट प्रोसेस में आ गया है। इसका मतलब आप फाइनेंस की बातों को सोचने लगे हैं। और अभी तो प्यारे मैंने सिर्फ एक ही बात, एक ही उदाहरण आपके सामने पेश करा है। आइए आगे बढ़ते हैं। Whether to acquire the funds by way of equity प्रेफरेंस और डेप्ट। अच्छा देखो, ये जो बात मैंने कही है ये कंपनी के केस में ज्यादा अच्छे ढंग से एप्लीकेबल होगी। आप जानते हो कि कंपनी के केस में फंड्स अरेंज करने के ऑप्शन कौन-कौन से हो सकते हैं। अगर आप इक्विटी शेयर इशू करते हैं तो ऑफकोर्स इक्विटी कैपिटल के नाम पर फंड्स आपके पास आएगा। अगर आप फंड्स रेज करना चाहते हैं तो आप प्रेफरेंस शेयर भी इशू कर सकते हैं, आप डिबेंचर्स भी इशू कर सकते हैं। तो कंपनी के केस में खास तौर पे यह फैसला लेना पड़ता है कि इक्विटी के ऑप्शन को पिक करा जाए, प्रेफरेंस को कि डेप्ट को। आप जानते हैं इक्विटी के केस में कोई अमाउंट कभी रिटर्न करने की नौबत कभी नहीं आती अनलेस कंपनी लिक्विडेशन की स्टेज पर पहुंच जाए तो। पर इक्विटी शेयर होल्डर में कमी यह है कि वो इक्विटी शेयर होल्डर कंपनी के ओनर बन जाते हैं और उनको कंपनी से बहुत ह्यूज डिविडेंड की एक्सपेक्टेशन होती है। प्रेफरेंस के साथ भी ऐसे कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव फैक्टर्स हैं और डिबेंचर्स के साथ भी ऐसे कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव फैक्टर्स हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ये जो हमारा सिलेबस आगे बढ़ेगा उसमें हम इन सारी बातों को डिटेल में डिस्कस करेंगे कि इक्विटी के प्लस माइनस फैक्टर कौन से, प्रेफरेंस के प्लस माइनस फैक्टर कौन से और डिबेंचर्स के प्लस माइनस फैक्टर कौन से। उसके बेसिस पर कंपनी किसी कंक्लूजन पर पहुंचेगी कि फंड्स अरेंज करने का बेस्ट ऑप्शन कौन सा हो सकता है। ओके, तीसरा, how to acquire the funds with the help of such source which involves least occurrence of cost. हम्म। अच्छा देखो, अभी हमारा सारा का सारा डिस्कशन इस पॉइंट नंबर टू पर है। पॉइंट नंबर टू क्या है? Financial health indicators.
आपने डिसाइड करा कि जी हम तो बोरोड फंड्स को इस्तेमाल करेंगे। ध्यान से सुनेगा मेरी बात को। आपने कहा मेरे लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है कि मैं कहीं से लोन ले लूं। अब सवाल ये उठेगा कि लोन कहां से लोगे? आप कहोगे डिबेंचर इशू कर लेते हैं, हमने कहा ओके। आप कहेंगे बैंक से लोन ले लेते, हमने कहा चलो बताओ डिबेंचर्स के बैंक लोन। आप कहोगे वो ऑप्शन जिसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है। आप ऐसे सोचोगे कि नहीं सोचोगे? मैं वही तो आपको कहने की कोशिश कर रहा हूं कि जब आप फंड्स अरेंज करते हैं और आपके सामने ऑप्शन होते हैं तो लीस्ट कॉस्ट के अकरेंस का ऑप्शन आप पिक करोगे ही करोगे। अच्छा चलो अब मैं बैंक के लोन के बारे में बात करता हूं। आपने कहा जी बैंक से लोन लेना है, हमने कहा अच्छा बताओ कौन से बैंक से लोन लेना है भाई? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से लोन लेना है, पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेना है, आईसीआईसीआई बैंक से लोन लेना है। तो आप इसका सीधा जवाब क्या दोगे? बताओ बताओ सीधा जवाब क्या दोगे कि उस बैंक से लोन लेंगे जो हमसे रेट ऑफ इंटरेस्ट कम चार्ज करेगा। तो इसका मतलब ये सारी की सारी बातें आपके थॉट प्रोसेस को, आपके सोचने के सिस्टम को कहां लेके जा रहे हैं, कहां पहुंचना चाहते हैं। आप वहां पहुंचना चाहते हैं जहां पर आपको यह सिखाया जाए कि जब कभी भी फंड्स को अरेंज करना पड़ जाए तो फंड्स को सबसे बढ़िया ढंग से अरेंज किया जाना चाहिए, ताकि उसमें जितनी भी कॉस्ट हमको देनी पड़ती है, जितना भी इंटरेस्ट हमको देना पड़ता है, जितना भी डिविडेंड हमको देना पड़ता है, वो कॉस्ट उसमें कम से कम होनी चाहिए। वेरी गुड जी, अभी तक का डिस्कशन बड़े पॉजिटिव वे में आगे बढ़ा है। एक बार फिर से मैं आपको पीछे ले चलता हूं। देखो, हमने आज फाइनेंशियल मैनेजमेंट और इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस के पेपर को शुरू करा। आज थी हमारी क्लास नंबर वन जो अभी चल रही है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बड़ी सिंपल डेफिनेशन हमने दी, जिसमें हमने बताया कि जब हम किसी ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंस को मैनेज करते हैं, अच्छे ढंग से मैनेज करते हैं ताकि कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ इंप्रूव हो जाए, तो उसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट कहते हैं। तो सवाल ये उठा कि फाइनेंशियल हेल्थ के इंडिकेटर्स कौन-कौन से होते हैं। तो हमने आपको बताया, एक एग्जाम्पल दिया। एग्जाम्पल मैंने पहला क्या दिया कि मान लो आपको फंड्स को अरेंज करना है, तो आप उस ऑप्शन को सेलेक्ट करने की कोशिश करते हैं कि जिसमें उसकी जो कॉस्ट देनी पड़ती है इंटरेस्ट डिविडेंड के नाम पर, वो कॉस्ट सबसे कम होती है। अब आइए डिस्कशन को मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूं और फाइनेंशियल हेल्थ इंडिकेटर के सेकंड इश्यू की तरफ मैं आपको ले चलता हूं। आप लिखेंगे if one has to invest the funds साथ साथ लिखते जाइएगा। Following questions may come across. Number one, okay. अच्छा बच्चों, थोड़ी देर के लिए मैं आपके बारे में बात करूं। आपकी जो भी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट, अभी आप स्टूडेंट हैं, आपको मालूम है कि आपको भी अपनी जिंदगी चलाने के लिए पैसे चाहिए। आपको भी मालूम है कि आपको कितने पैसे मदर से मिल सकते हैं, कितने फादर से मिल सकते हैं, कितने दादा दादी, कितने नाना नानी से मिल सकते हैं, कितने चाचा चाची, ताया ताई से मिल सकते हैं। इन सब लोगों से आप पैसों को इकट्ठा करते हैं, इसको बोलते हैं अरेंजमेंट ऑफ फंड्स। अच्छा, एक बार पैसा जेब में आ जाए फिर आप सोचते हो कि इस पैसे को खर्च कैसे करा जाए। आपको मालूम है साहब, आपके दोस्तों की मंडली है, आपको मालूम है कि दोस्तों के साथ उठना बैठना है, दोस्तों के साथ उठना बैठना है तो कुछ खाने पीने पे खर्च हो ही जाता है। जब मैं कहता हूं खाने पीने पे, तो खाने से मेरा मतलब है कि कभी कोई ब्रेड टिक्की खानी पड़ जाती है, और पीने से मेरा मतलब है कि साहब चाय और कोल्ड ड्रिंक। इसके अलावा मेरा और कोई एग्जाम्पल नहीं है। प्लीज मेरे उदाहरण को गलत डायरेक्शन में ना लेके जाएं। फिर आप सोचते हो कि जो पैसे आपके पास आए हैं उन पैसों को हमने अपने, अ, खास किस्म के दोस्तों पे खर्च करना है। भाई हो सकता है आप सोच सकते हो मैंने अपनी गर्लफ्रेंड पे रुपए खर्च करने, मतलब आप ऐसे एग्जाम्पल्स को अब बहुत ज्यादा सीरियसली ना लें, सिर्फ मैं बात को कहने की कोशिश कर रहा हूं। तो एक बार फंड्स अरेंज हो जाएं तो उसके इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचना ही पड़ता है। ऑब्वियसली मैं भी तो वही कह रहा हूं, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन भी एक बार जब फंड्स को अरेंज कर लेती है तो उसके इन्वेस्टमेंट के बारे में कौन-कौन से सवाल उसके दिमाग में आ सकते हैं। आप लिखेंगे which investment, which investment will yield, yield जो टर्म है आप उसको कह सकते हैं earn. Which investment will yield higher rate of return.
देखो, पहले मैं बिजनेस का एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए आप बड़े सारे बिजनेस करते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि कौन सा बिजनेस आपको ज्यादा कमा कर देता है, कौन सा बिजनेस आपको कम कमा कर देता है, किस बिजनेस में फ्यूचर ग्रोथ का पोटेंशियल ज्यादा है, आ, किस बिजनेस को पैसों की रिक्वायरमेंट इस समय ज्यादा है। अगर मैं बिजनेस के एग्जांपल ना भी लूं, जैसे ही मैं ये सोचता हूं कि मैंने फंड्स अरेंज कर लिए, अब उनको इन्वेस्ट करते हैं, तो मेरे दिमाग में क्या-क्या बातें आ सकती हैं कि यार इसको गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं, अरे बैंक में फिक्स डिपॉजिट करा देते हैं, अरे प्रॉपर्टी खरीद लेते हैं, अरे शेयर्स खरीद लेते हैं। इतने सारे दुनिया में इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस हैं और आप कौन से इन्वेस्टमेंट को सेलेक्ट करोगे बताओ जिसमें रेट ऑफ रिटर्न, अर्निंग का रेट ऑफ रिटर्न ज्यादा होगा। ऑब्वियसली क्या आप इन लाइंस पर सोचोगे कि नहीं सोचोगे? अब जैसे मैंने आपको अभी गोल्ड का एग्जांपल दिया, आपने गोल्ड खरीद लिया, गोल्ड पड़ा हुआ है आपके लॉकर में, आप कहते हो ये मुझे कुछ कमा कर नहीं दे रहा। यानी गोल्ड पर ऐसे सोचा जाए तो सीधे तौर पे हर साल कुछ नहीं कमाया जा सकता, पर मत भूलिए कि गोल्ड पड़े पड़े उसकी वैल्यू बढ़ती जाती है, उसमें कैपिटल एप्रिसिएशन होता है। अच्छा, अगर आपने फिक्स डिपॉजिट में पैसा लगा दिया तो उस पर ऑफकोर्स आपको हर साल 6, 7, 8 परसेंटेज इंटरेस्ट मिलेगा, एग्रीड, मना नहीं करता हूं, लेकिन इसके अलावा तो कुछ नहीं, इसके अलावा तो कुछ नहीं। अगर आपने शेयर्स में पैसा लगाया, उसमें दोनों बातें हैं, उसमें आपको हर साल डिविडेंड भी मिलता है और शेयर की मार्केट वैल्यू भी बढ़ती है। अगर आपने प्रॉपर्टी में पैसा लगाया, उसमें अगर आपने उसको let out किया तो रेंटल इनकम जनरेट करी जा सकती है, नहीं तो प्रॉपर्टी की वैल्यू भी ऊपर नीचे तो होती ही है। तो जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, जब भी आप पैसों को इन्वेस्ट करते हैं, तो कौन सी बातें आपके दिमाग में आती हैं? पहली बात तो यही, पहली बात तो यही, which investment will yield higher rate of return, और हमेशा उस इन्वेस्टमेंट को सेलेक्ट किया जाता है जिसमें रेट ऑफ अर्निंग ज्यादा होती है। ऑब्वियसली आप लिखेंगे point number 2, which investment will yield higher capital appreciation मेरे प्यारे बच्चों, आपके घर में ऐसी बड़ी सारी बातें होती होंगी कि अरे जो पड़ोस का घर था ना, जो कि आज से 20 साल पहले हमको 2 लाख रुपए का मिलता था, हम नहीं ले पाए, पैसे अरेंज नहीं हो पाए, आज वो 2 करोड़ का हो गया है। तो आपको लगता है 2 लाख का 2 करोड़ हो गया, अरे बाप रे साहब, हम तब भी नहीं खरीद पाए थे, हम आज भी नहीं खरीद पा रहे हैं। आप ये सोचो, यही पैसा अगर बैंक में फिक्स डिपॉजिट भी होता तो क्या वो 2 लाख का 2 करोड़ हो जाता? नेवर, ऐसा थोड़ी होता है। फिक्स डिपॉजिट में इस तरीके का फीचर नहीं है, इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है। ये जो कैपिटल एप्रिसिएशन है ना, ये कुछ एसेट के साथ बड़े हाई लेवल पे जुड़ा है। गोल्ड, आप अपने बड़े बूढ़ों से बात करें, वो कहते कि साहब के किसी जमाने में गोल्ड वो इतने कम रेट पर मिलता था, आज सोचो कितने बड़े रेट पर चला गया है। ऐसे कुछ शेयर्स हैं जो किसी जमाने में 10-10 रुपए के रेट पर धक्के खाते थे, आज वो शेयर्स 2000, 2500 के रेट पर पहुंच गए। सोचो कैपिटल एप्रिसिएशन की क्या सिग्निफिकेंस है। तो बच्चों, जब भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, जब भी हम पैसों को कहीं लगाते हैं, तो हम सोचते हैं कि वहां से रेगुलर बेसिस पे कितनी इनकम अर्न करी जा सकती है, और हम सोचते हैं कि over a period of time उसका कैपिटल एप्रिसिएशन कितना हो सकता है। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट की जो स्टडी है, जो फाइनेंस को सही ढंग से मैनेज करने को प्रमोट करती है, ये दो पिलर्स पर टिकी हुई है। और वो दो पिलर्स क्या हैं कि जब आप पैसों का इंतजाम करें तो ऐसे करिएगा कि उसमें उसकी कीमत कम से कम देनी पड़े, यानी उसकी कॉस्ट कम से कम हो। और दूसरा पिलर फाइनेंशियल मैनेजमेंट का क्या है कि जब आप पैसों को इन्वेस्ट करें तो ऐसी जगह इन्वेस्टमेंट करें कि जहां रेट ऑफ रिटर्न सबसे ज्यादा हो और जहां कैपिटल एप्रिसिएशन भी सबसे ज्यादा हो सके। ठीक कहा ना मैंने? बहुत बढ़िया जी, थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं। हम्म, financial management concentrates on two things. A, financial management concentrates on two things. A, acquisition of funds. Acquisition of funds in such a manner that in such a manner that least cost is incurred. यानी आप फंड्स का अरेंजमेंट ऐसे करें कि उसके साथ जो आपको कॉस्ट इनकर करनी पड़ती है, उसकी जो आपको कीमत देनी पड़ती है, वो कीमत होनी चाहिए कम से कम, ठीक है ना, वेरी गुड। और दूसरा फीचर इसके साथ क्या होना चाहिए? Utilization of funds in most appropriate manner for obtaining for obtaining higher rate of return for obtaining higher rate of return and capital appreciation. वाह जी, बहुत अच्छे। स्टूडेंट्स, इतनी देर से हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट की जनरल डेफिनेशन पर बात कर रहे थे। फाइनेंशियल मैनेजमेंट जाने कंपनी के, ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंस को ठीक ढंग से मैनेज करा जाए ताकि कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ को इंप्रूव किया जा सके। कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ के इंडिकेटर्स दो तरीके से होते हैं। पहला इंडिकेटर होता है फंड्स को अरेंज करना, दूसरा इंडिकेटर होता है फंड्स को यूज करना। आप ऐसे फंड्स को अरेंज करें ताकि अरेंज करने का सिस्टम सबसे सस्ता हो, कॉस्ट का इन्वॉल्वमेंट सबसे कम हो। आप ऐसे फंड्स को यूज करें ताकि जो आप रेगुलर इनकम अर्न करते हो या जो कैपिटल एप्रिसिएशन का एडवांटेज होता है वो हायर लेवल पर या मैक्सिमम लेवल पर होना चाहिए। अब मेरे प्यारे बच्चों, मैं डिस्कशन को ना दूसरे स्टेज पर लेके चलता हूं। मुझे मालूम है पहली क्लास से आपके दिमाग में सवाल घूम रहे हैं कि सर चैप्टर्स के नाम कौन-कौन से हैं, प्रैक्टिकल थ्योरी का हिसाब किताब क्या है। भाई मुझे तो कोई जल्दबाजी नहीं है, मैं सारी बातें आपको बताऊंगा। पहली क्लास होती इसलिए है कि ये सारी बातें स्टूडेंट्स को पहली क्लास में बता दी जाए ताकि उसके बाद कोर्स को बड़े सिस्टमेटिक वे में हम आगे बढ़ा सकें। अब तक हम क्या डिस्कस कर चुके हैं इसके लिए जरा थोड़ा सा पीछे वापस चलिएगा।
हमने अभी लिखा था ना फाइनेंशियल हेल्थ इंडिकेटर्स, और उससे पहले पॉइंट नंबर वन क्या था? Financial management. अच्छा, लेकिन जो पेपर इंस्टीट्यूट ने बनाया है उस पेपर का नाम है financial management and economics for finance. बच्चों, इससे पहले कि मैं आपको आपके सिलेबस से इंट्रोड्यूस करवाऊं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन के बारे में बात करूं, आप जानते हो हमेशा पहली क्लास में मैं पेपर के नाम पर डिटेल डिस्कशन करता हूं। नाम का मतलब समझ में आ जाए तो जो उसका कंटेंट है उस कंटेंट पर अच्छे तरीके से डिस्कशन भी हो पाता है। अब मैं आपका ध्यान दूसरे वाले पेपर पे लाना चाहूंगा, दूसरे वाले पार्ट पे लाना चाहूंगा, वो है economics for finance. Point number one में जब आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट की हेडिंग डाली थी तो आपने बताया था कि पेपर का ये वाला जो हिस्सा है वो साठ नंबर का है। ऑब्वियसली इतनी तो जनरल नॉलेज आपकी होगी ही कि आप समझ सकते हैं कि पेपर का जो दूसरा वाला हिस्सा है इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस, वो फिर कितने नंबर का हुआ। तो आइए लिखने के मैटर को मैं आगे लेके चलता हूं और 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 यहां तक आप लिख चुके हैं। आओ जी प्यारे, आप लिखिएगा पॉइंट नंबर थ्री। चलो भैया हेडिंग डालो, इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस, ठीक है ना, और इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस के ब्रैकेट में लिख लेना फोर्टी मार्क्स। वेरी गुड जी। आइए इसके बारे में कुछ लिख लें। देखो मेरे प्यारे बच्चों, मैं ऐसा भी हो सकता है कि इन इन सारी बातों को आपको सिर्फ बोल दूं, पर क्या ना कि सुनी सुनाई बात ज्यादा देर तक हम याद नहीं रख पाते हैं, इसलिए यह बेहतर है, यह ज्यादा जरूरी है कि जो भी जरूरी बात हम सुने वो हम लिखे भी। अब देखिएगा मैं कितने बढ़िया तरीके से डिस्कशन को आगे बढ़ाने जा रहा हूं। तो इंस्टीट्यूट ने पेपर का नाम इकोनॉमिक्स नहीं रखा है, चालीस नंबर का पेपर है लेकिन ये नाम इकोनॉमिक्स नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? The objective is not to teach. भैया हम आपको नहीं पढ़ाना चाहते, हम आपको क्या नहीं पढ़ाना चाहते? Pure economics.
भाई पहले तो अगर दुनिया में कोई सवाल आपसे पूछे तो आप उसको सबसे पहले यह समझाइए कि हम यहां प्योर इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स पढ़ने के लिए नहीं आए। तो इस सब्जेक्ट के बहाने हम आपको पढ़ाना चाहते हैं वो इकोनॉमिक्स जो कि है फॉर फाइनेंस, यानी क्या, तो हम क्या पढ़ना चाहते हैं, आइए हम इस बात को आगे लिखते हैं। We want to teach to the CA students such type of economical understanding. आप हमारी लैंग्वेज को पकड़िए, हम आपकी इकोनॉमिक, इकोनॉमिकल अंडरस्टैंडिंग उस लेवल पे बनाना चाहते हैं। हम आपको वो वाली इकोनॉमिक्स पढ़ाना चाहते हैं जिसमें, जिसमें खास बात क्या है, which must be possessed by the, देखिएगा मैं क्या कह रहा हूं, finance manager of the organisation. देखो, आपने ना सीए की पढ़ाई करने के बाद कहीं किसी कॉलेज में इकोनॉमिक्स का लेक्चरर नहीं बनना। आपने सीए की पढ़ाई करने के बाद इकोनॉमिक्स में पीएचडी करनी है वो आप कर लीजिएगा, पर भाई साहब हमारी एडवाइस तो नहीं है। तो फिर सीए में कौन सी वाली इकोनॉमिक अंडरस्टैंडिंग आपके दिमाग में डाली जा रही है? क्योंकि आपको किसी कंपनी का फाइनेंस मैनेजर बनना पड़ सकता है, हो सकता है अपनी खुद की ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंस को हैंडल करना पड़े। तो फाइनेंस मैनेजर की इकोनॉमिकल अंडरस्टैंडिंग, मेरे शब्दों को पकड़िए, फाइनेंस मैनेजर की इकोनॉमिकल अंडरस्टैंडिंग को अपग्रेड करने के लिए यानी जो इकोनॉमिकल अंडरस्टैंडिंग किसी ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंस मैनेजर के पास होनी ही चाहिए, हम चाहते हैं कि वो इकोनॉमिकल अंडरस्टैंडिंग जो कि पुराने सिलेबस में स्टूडेंट्स को नहीं पढ़ाई जाती थी पर वो प्रैक्टिस में ऑब्जर्व करी जाती थी, इसलिए इंस्टीट्यूट ने डिसाइड करा कि नए सिलेबस में वो वाली इकोनॉमिकल अंडरस्टैंडिंग सिलेबस का पार्ट होनी चाहिए। सोचिए हमारे इंस्टीट्यूट ने कितना बढ़िया काम किया। इंस्टीट्यूट ने सोचा कि वो इकोनॉमिकल अंडरस्टैंडिंग जो पहले सिलेबस का पार्ट नहीं होती थी वो सीए इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स के सिलेबस का पार्ट होनी चाहिए, ताकि जो फाइनेंस रिलेटेड मैटर्स हैं उनका एग्जीक्यूशन बहुत बढ़िया ढंग से हो सके। चलिए आगे बढ़ते हैं जी। Following four areas are selected by ICAI. हाँ जी, तो हमारे इंस्टीट्यूट, हमारे प्यारे इंस्टीट्यूट का नाम है ICAI, Institute of Chartered Accountants of India. तो उनकी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से ऐसे कौन से चार एरियाज हैं जो फाइनेंस के स्टूडेंट्स की इकोनॉमिकल अंडरस्टैंडिंग को बढ़ा सकते हैं। मैं आपको चार एरियाज बताना चाहूंगा। पहला एरिया है जी इंटरनेशनल ट्रेड, दूसरा एरिया है फिस्कल पॉलिसी, तीसरा है मॉनेटरी पॉलिसी और आखिरी चौथा एरिया है, ये जो चौथा मैं बताने जा रहा हूं इसमें स्टूडेंट्स का बड़ा इंटरेस्ट है और वो है नेशनल इनकम। अरे मेरे प्यारे बच्चों, दिल्ली यूनिवर्सिटी में इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स ऑनर्स जो है उसमें इतनी सारी इकोनॉमिक्स पढ़ाई जाती है, वो थोड़ी हम आपको पढ़ाएंगे। हम सिर्फ इन चार सेक्टर्स को लेकर आए हैं जो कि हम समझते हैं कि फाइनेंस मैनेजर की इकोनॉमिकल अंडरस्टैंडिंग का पार्ट होनी चाहिए, इसलिए आपके सिलेबस का पार्ट बनाया गया है। ये चार चैप्टर्स आप मान सकते हैं, international trade, fiscal policy, monetary policy और नेशनल इनकम, ये आपके सिलेबस का पार्ट है। और जो इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस है उसमें ये जो चार चैप्टर हैं आप समझ लीजिए कि ये 40 मार्क्स की कवरेज रखते हैं।
ठीक है ना? वेरी गुड। तो मेरे प्यारे बच्चों, फाइनेंशियल मैनेजमेंट पर जनरल अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो गई, इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस पर जनरल अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो गई, और आप मेरे साथ लिख भी रहे हैं, बहुत अच्छा काम आप कर रहे हैं। आप जब लिखते जाएंगे तो आप देखेंगे बहुत बढ़िया रिजल्ट निकल कर आएगा। आइए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। हमने पहले पॉइंट नंबर थ्री लिखा था ना, आ, एक बार मैं फिर से चेक कर लूं। Economics for finance point number three हमने लिखा था, वेरी गुड जी, ओके। अब आप हेडिंग डालें point number four, how shall we proceed. भैया आज हमारी पहली क्लास है ना, आप में ऐसे कुछ स्टूडेंट है जो पहली क्लास को पता है क्या सवाल पूछते हैं, सर सिलेबस टोटल कितनी क्लासेस में होगा? लो बताओ, पहली क्लास में पहला सवाल ये कि आखिरी क्लास का नंबर कौन सा है, बता देंगे भाई साहब। फिर आप पूछेंगे साहब चैप्टर्स के नाम बताएं, फिर आप कहेंगे साहब कि जो बुक्स आप हमको देंगे वो कितने वॉल्यूम्स में होंगी, फिर आप पूछेंगे कि प्रैक्टिकल क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। यही हेडिंग डालिए जी। हम इस पूरे सिस्टम को आगे बढ़ाएंगे कैसे, हमारी क्लासेस आगे बढ़ेंगी कैसे? तो बच्चों मैं आपको जवाब दे दूं, हमारी तरफ से सिलेबस दो वॉल्यूम्स में कवर किया जाएगा। तो चलिए हमने उनको नाम दिया वॉल्यूम वन एंड वॉल्यूम टू। आपने कहा वॉल्यूम साथ साथ इसको लिखते जाइएगा, वॉल्यूम वन एंड वॉल्यूम टू। जो वॉल्यूम नंबर वन है बच्चों, हम इसको कवर करेंगे 45 क्लासेस में। कितनी क्लासेस में? 45 क्लासेस में। और जो वॉल्यूम नंबर टू है हम उसको कवर कर लेंगे 35 क्लासेस में, ठीक है ना। तो इसका मतलब आपका जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट और इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस का जो टोटल सिलेबस है वो कवर होगा 45 प्लस 35, 80 क्लासेस का सिलेबस है जी ये कुल मिलाकर। और एक एक क्लास जो होगी उसका जो ड्यूरेशन फिक्स करा गया है वो है लगभग, कभी थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, वो ढाई घंटे की क्लास है, दो घंटे तीस मिनट, यानी ढाई ढाई घंटे की टोटल 80 क्लासेस अगर आप अटेम्प्ट करते हैं तो पूरा का पूरा पेपर आपकी पकड़ में आ जाएगा। इसमें क्या कुछ कवर होगा?
वॉल्यूम नंबर वन में FM में तीन चैप्टर कवर होंगे। पहले चैप्टर का नाम है LEVERAGE ANALYSIS. वॉल्यूम नंबर वन में FM में दूसरा जो चैप्टर कवर होगा बच्चों वो है कैपिटल बजटिंग। बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत बड़ा चैप्टर है, इसमें बहुत ज्यादा टाइम लगता है। तीसरा जो चैप्टर कवर होगा वो है जी वर्किंग कैपिटल। मैं आपको ईमा-, ईमानदारी से बताऊं ना, असली सिलेबस तो वॉल्यूम नंबर वन में कवर हो जाता, असली सिलेबस लगभग सिक्सटी परसेंट सिलेबस आपको वॉल्यूम नंबर वन में ही कवर्ड मिल जाएगा। उसके बाद है इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस। हम इसके भी दो चैप्टर, हम इसके भी दो चैप्टर वॉल्यूम नंबर वन में कवर करेंगे। पहला चैप्टर जो कवर होगा वो है इंटरनेशनल ट्रेड, ये वॉल्यूम नंबर वन में ही कवर हो जाएगा। दूसरा जो कवर होगा वो है फिस्कल पॉलिसी। तो जो पहला वॉल्यूम है जिसकी टोटल 45 क्लासेस हैं, उसमें हम FM के तीन चैप्टर कवर करेंगे, LEVERAGE ANALYSIS, कैपिटल बजटिंग और वर्किंग कैपिटल। और इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस के दो चैप्टर कवर करेंगे, वो है इंटरनेशनल ट्रेड और फिस्कल पॉलिसी। अब हम जरा वॉल्यूम नंबर टी के, वॉल्यूम नंबर टू के बारे में थोड़ी सी बात कर लें, ठीक है जी, वेरी गुड। इसमें कौन-कौन से चैप्टर ऐसे हैं जो FM के होंगे? वेल, बाकी जितने भी चैप्टर्स हैं जो छोटे-छोटे चैप्टर्स हैं वो वॉल्यूम नंबर टू में चले जाएँगे। आप उनके नाम एक-एक करके लिखें। पहला जो चैप्टर इसमें कवर होगा वो है जी रेशो एनालिसिस, ओके जी। दूसरा जो चैप्टर इसमें है उसका नाम है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, बहुत बढ़िया। तीसरा जो इसके अंदर है वो है capital structure theories, capital structure theories. चौथा जो चैप्टर है वो है EBIT, EPS and indifference. पांचवा जो चैप्टर इसमें कवर होगा उसका नाम है डिविडेंड डिसीजंस।
और कुल मिलाकर एफएम का यही सिलेबस है, लेकिन एक चैप्टर अलग से होगा लास्ट में, और वो आप जानते हो, जैसा कि कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग में भी आपने ऑब्जर्व किया था कि उसमें बेसिक थ्योरी होती है, वैसे ही जैसे ग्रुप वन में कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटिंग में बेसिक थ्योरी होती है, उसी तरीके से ग्रुप टू में जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट है उसकी जो बेसिक थ्योरी है, यानी जिस थ्योरी का प्रैक्टिकल क्वेश्चन से सीधे तौर पर कोई संबंध नहीं भी है, वो सारी की सारी बेसिक थ्योरी हम वॉल्यूम नंबर टू में कवर करेंगे। ठीक है जी। अच्छा, वॉल्यूम नंबर टू में हम इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस के भी दो चैप्टर कवर कर लेंगे। पहले चैप्टर का नाम है मॉनेटरी पॉलिसी, और बच्चों एकदम आखिर में जो चैप्टर कवर होगा उसका नाम है नेशनल इनकम। अच्छा, मैं यहां एक बात क्लियर कर दूं, नेशनल इनकम अगर आप बुक देखोगे या कोई भी बुक क्यों ना देखे आप, जो कि इंस्टीट्यूट की हो या किसी ऑथर ने क्यों ना लिखी हो, तो पहला चैप्टर नेशनल इनकम ही होता है। सबसे आसान चैप्टर है ना। ट्वेल्थ क्लास में स्टूडेंट को मालूम ही होता है कि नेशनल इनकम कैसे पता करी जाती है। इसलिए मेरी टेंडेंसी ये है कि मैं सिंपल चैप्टर को जो नेशनल इनकम है उसको सबसे आखिर में ले जाता हूं। मैं स्टूडेंट के दिमाग में कोई गलतफहमी नहीं डालना चाहता कि नेशनल इनकम कितना आसान चैप्टर है, इकोनॉमिक्स का पोर्शन बड़ा सिंपल है। नहीं, इसीलिए मैं जानबूझ के नेशनल इनकम को एकदम लास्ट लेवल पर ले जाऊंगा। अच्छा, आप देख सकते हैं कि वॉल्यूम नंबर वन में क्या कुछ है और वॉल्यूम नंबर टू में क्या कुछ है। स्टूडेंट्स, मुझे मालूम है वॉल्यूम नंबर वन, मेरे पास भी वॉल्यूम नंबर वन है, बुक मेरे सामने पड़ी हुई है। मैं जानता हूं कि वॉल्यूम नंबर वन आपके सामने, वॉल्यूम नंबर वन आपके सामने आपके हाथ में आई हुई है। वॉल्यूम नंबर वन आपको मालूम है कि क्या है, तो बुक आपके सामने है। लेकिन फिर भी मैं ये भी जानता हूं कि हो सकता है कि कोई स्टूडेंट ये कि सर ये बुक में क्वेश्चन पढ़ने में ना थोड़ा अच्छा नहीं लगता, आप एक काम करिए, जो कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटिंग में आपने करा था कि जितने भी क्वेश्चन हो वो आप स्क्रीन पर दिखाइएगा जरूर साहब, स्क्रीन पर देखने का अपना ही मजा है। तो ऑफकोर्स बुक आपके सामने है ही, लेकिन जितने भी क्वेश्चंस हैं जब हम उनको सॉल्व करेंगे तो उन क्वेश्चंस को हम स्क्रीन पर लाएंगे जरूर। सिलेबस मैंने आपको बता दिया है, ओके। अच्छा, ये हमने क्या लिखा है, पॉइंट नंबर फोर, यानी हम आगे कैसे बढ़ेंगे। वॉल्यूम नंबर वन जिसकी 45 क्लास है और आज उसकी पहली क्लास चल रही है, ओके, वेरी गुड। अब आप लिखेंगे point number five. Point number five है Pattern of each class. Point number five की heading pattern of each class. तो सुनो भाई, एक एक क्लास जो है उसका जो ड्यूरेशन फिक्स करा गया है वो है two hours and thirty minutes. अब यहां पर मैं वो काम करने जा रहा हूं जो आपको कहीं और मिल ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं। ज्यादातर जगह मैंने क्या देखा है कि जब ये सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है तो पहले फाइनेंशियल मैनेजमेंट के सिलेबस को पूरी तरह निपटाया जाता है और इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस को बाद में उठाया जाता है। बच्चों जानते इस तरीके की सोच क्या बताती है कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस आपके लिए कम इंपॉर्टेंट है, इसको बाद में देखेंगे। जबकि इंस्टीट्यूट तो ये नहीं चाहता है, वो तो दोनों सब्जेक्ट्स को प्रॉपर इंपॉर्टेंस देना चाहता है। तो इसीलिए हम एक काम करेंगे और सिर्फ हम ही ये काम कर सकते हैं कि हम लोग जितनी भी क्लासेस आपको पढ़ाएंगे हम इस क्लास को दो हिस्सों में ले जाएंगे। हर क्लास दो हिस्सों में बटी होगी। जो पहला हिस्सा होगा, जो कि रफ आइडिया मैं बता रहा हूं, एक घंटे और तीस मिनट का होगा, और जो दूसरा हिस्सा होगा उसमें रफ आइडिया बता रहा हूं वो एक घंटे का होगा। तो बच्चों हम पहली क्लास से इनफैक्ट ये फैसला लेना चाहते हैं कि जो पहला पार्ट होगा हर क्लास का उसमें FM के ऊपर बात होगी, और जो दूसरा पार्ट होगा एक घंटे का हर क्लास का उसमें इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस के बारे में बात होगी। हम लोग आखिर तक ये पैटर्न फॉलो करेंगे, आखिरी क्लास तक। लेकिन चूंकि आज क्लास नंबर वन है और पहली क्लास में चूंकि डिस्कशन पे बड़ा सारा टाइम चला गया है, मैं पेपर को इंट्रोड्यूस ही आपको कर रहा हूं। तो बच्चों आज की क्लास के लिए, पहली क्लास के लिए मैं आपसे माफी चाहूंगा। मैं आज की क्लास में सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल मैनेजमेंट को उठाऊंगा, क्योंकि लगभग एक घंटे का टाइम तो इसी के डिस्कशन में चला गया। आप देखेंगे जो हमारी अगली क्लास होगी यानी क्लास नंबर टू से लेकर आखिरी क्लास तक हर क्लास दो हिस्सों में बटेगी। पहला हिस्सा डेढ़ घंटे का जिसमें फाइनेंशियल मैनेजमेंट, दूसरा हिस्सा एक घंटे का जिसमें इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस को डिस्कस किया जाएगा, और सिर्फ डिस्कस ही नहीं करा जाएगा, उसको लिखवाया भी जाएगा। आप हैरान होंगे बच्चों, ये जो इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस है ये आप ये मान के चलिए ये सब थ्योरी थ्योरी है, पर उस थ्योरी में भी पूरे नंबर स्कोर करे जा सकते हैं। और मैं आपको कोई प्रिंटेड नोट्स देने वाला नहीं हूं, आप जानते हो मैं ये काम नहीं करता। पूरी की पूरी इकोनॉमिक्स जैसे मैं यहां लिख रहा हूं, ये जो बोर्ड है स्मार्ट बोर्ड है, मैं इसी तरीके से लिखूंगा और एक एक लाइन पर डिटेल डिस्कशन होगा। तो लिखना इसलिए मैं कहता हूं पढ़ने का सबसे बढ़िया पार्ट है। मेरी तरफ से कोई प्रिंटेड नोट्स आपको मिलने वाले नहीं हैं, सब कुछ क्लास में डिक्टेट किया जाएगा। पहली क्लास में मैं इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस पिक नहीं करूंगा, पर अगली क्लास में आप देखेंगे कि इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस शुरू हो जाएगा। उसमें जो पहला चैप्टर हमारा है इंटरनेशनल ट्रेड का, उसके ऊपर बातचीत शुरू हो जाएगी। ठीक है जी, अब क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? पॉइंट नंबर फाइव था ये जी कि हर क्लास का पैटर्न क्या होगा। चलिए अब पॉइंट नंबर सिक्स की तरफ आइएगा। पॉइंट नंबर सिक्स में हम क्या डिस्कस करें, सुनिएगा। पेपर स्ट्रक्चर ऑफ FM, जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का साठ नंबर का पेपर आता है, मैं आपको उस पेपर से इंट्रोड्यूस करवा देता हूं कि पेपर का स्ट्रक्चर कैसे होता है। जहां तक इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस का सवाल है तो बच्चों इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस जब पर जब हम अगली क्लास में पढ़ाई शुरू करेंगे उसका स्ट्रक्चर फिर मैं आपको अगली क्लास में ही बताऊंगा। आज खाली FM के पेपर के स्ट्रक्चर को आप समझ लीजिए। देखो भैया, जो पहला क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है वो एक कंपलसरी क्वेश्चन होगा, और ये जो कंपलसरी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है बच्चों, ये ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन होगा। ये क्वेश्चन पूरी तरह प्रैक्टिकल बनाया जाएगा, पूरी तरह प्रैक्टिकल होगा, और इसके ए, बी, सी और डी चार पार्ट बनाए जाएंगे, और एक एक पार्ट जो होगा वो पांच नंबर का होगा जी, फाइव मार्क्स ईच। तो पहला क्वेश्चन जो कंपलसरी क्वेश्चन बीस नंबर का, और आप जानते हो पांच पांच नंबर के तो फिर छोटे प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही होते हैं। Then question number two, question number three, बाकी जितने क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे वो सारे के सारे दस नंबर के क्वेश्चन होंगे।
ओके, क्या 60 नंबर का पेपर पूरा हो गया? 20 नंबर, 10 10 10 10, 60 नंबर का पेपर पूरा हो गया ना? हुआ कि नहीं हुआ? लेकिन क्वेश्चन नंबर 6 10 मार्क्स, तो 10 नंबर फालतू आ गए। आप समझदार हैं, आप जानते हैं कि मैं क्या कह रहा हूं, इसका मतलब चॉइस है। बाकी के जो 5 क्वेश्चन हैं उसमें से आपको कोई 4 क्वेश्चन करने हैं, 4 आउट ऑफ 5। पहला क्वेश्चन कंपलसरी 20 नंबर का, और बाकी के जो 5 क्वेश्चन हैं 10-10 नंबर के, उसमें से कोई 4 क्वेश्चन आपको करने हैं। इस तरीके से आपका 60 नंबर का पेपर कंप्लीट हो जाएगा। परफेक्ट है ना? वेरी गुड। अच्छा, इसमें जो क्वेश्चन नंबर 2 3 4 5 है ये पूरी तरह प्रैक्टिकल है जी, पूरी तरह प्रैक्टिकल, यानी ये सब प्रैक्टिकल ही आएगा और इसमें जो भी क्वेश्चन आएगा 10 नंबर का ही आएगा, जो भी क्वेश्चन आएगा 10 नंबर का ही आएगा। जो क्वेश्चन नंबर 6 है ये होगा थ्योरेटिकल क्वेश्चन, इसके होंगे 3 part, A part, B part and C part. अभी तक इंस्टीट्यूट ने क्या करा है कि जो ए पार्ट है वो 4 नंबर का पूछा है, ये 4 नंबर का और ये 2 नंबर का, ठीक है ना? ओके, बात समझ में आ रही है कि मैं कहना क्या चाहता हूं? इस तरीके से आपके फाइनेंशियल मैनेजमेंट के पेपर का स्ट्रक्चर डिसाइड हुआ। अब मैं जानता हूं कि आप में से ज्यादातर स्टूडेंट की सोच क्या है कि सर तय हो गया, हमने क्वेश्चन नंबर 6 नहीं करना, क्वेश्चन नंबर 6 यानी थ्योरी, हम ना थ्योरी अटेम्प्ट करेंगे। इससे ज्यादा खराब सोच क्या हो सकती है? आपको थ्योरी नहीं करनी मत करो यार, लेकिन ये फैसला आज आप क्यों ले रहे हो? ये फैसला जब पेपर आपके सामने आएगा तब लीजिएगा। अगर मान लो किसी प्रैक्टिकल क्वेश्चन में निपट गए, भैया इंस्टीट्यूट आप जानते हो साहब कितना मेहरबान आपके ऊपर रहा है, मान लो साहब कोई क्वेश्चन उसने कभी आउट ऑफ सिलेबस पूछ लिया, और क्या आउट ऑफ सिलेबस नहीं पूछा जाता? अरे कैसी बात करते हो यार, आप इंस्टीट्यूट की नेचर को अच्छी तरह समझते हैं साहब। कई बार हुआ है कि क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में ये जो थ्योरी है ना, आपको इस थ्योरी को स्टेपनी के तौर पर इस्तेमाल करना पड़ सकता है। इसीलिए ध्यान रखिएगा, हम लोग भी अपनी कार में जो स्टेपनी होती है, अगर मान लो साहब वो स्टेपनी पंक्चर हो, उसमें हवा ही नहीं हो और अचानक रास्ते में हम कहीं फंस गए, हमने कहा चलो कोई नहीं साहब, अभी जो टायर है वो पंक्चर हो गया, चलो इसके बदले स्टेपनी लगा देते हैं, स्टेपनी भी पहले से पंक्चर है, तो बताओ ये कोई बढ़िया बात हुई? नहीं ना। तो स्टेपनी भी ठीक ठाक कंडीशन में होनी चाहिए कि नहीं? भाई कोई गलत बात कह रहा हूं? इसीलिए जो थ्योरी है, इस थ्योरी को आप इग्नोर करोगे बच्चों तो मैं बहुत ज्यादा बुरा मान जाऊंगा साहब। मैं सारी थ्योरी को लिखवाने में इतनी मेहनत करता हूं और आप थ्योरी नहीं लिखोगे, आप थ्योरी नहीं याद करोगे, ये नहीं चलेगा, ए ना चलबो, ए ना चलबो। तो इसीलिए थ्योरी आपको अच्छे ढंग से याद करनी है। मैं आपको थ्योरी के सारे नोट्स क्लास में लिखवा कर दूंगा, कसम खाइए अभी कि आप थ्योरी को इग्नोर नहीं करेंगे। अच्छा एक बात बताओ, खाली सीए का एग्जाम नहीं देना, ग्रेजुएशन का एग्जाम भी आपको देना है। मैं जानता हूं कि आप में से सारे स्टूडेंट बीकॉम की या ग्रेजुएशन लेवल पे एफएम की तैयारी कर रहे हैं। वहां पर क्या होता है, वहां पर भी तो एफएम होता है, वहां वहां आप थ्योरी इग्नोर नहीं कर सकते हो। तो प्लीज थ्योरी को इग्नोर मत करिए। दूसरी बात प्रैक्टिकल, एक बात तय है कि जो सिस्टम है ना, ये सिस्टम आपको प्रैक्टिकल में पूरे में से पूरे नंबर लाने का चांस देता है, 60 आउट ऑफ 60। पर स्टूडेंट के प्रैक्टिकल में नंबर क्यों नहीं आते हैं पूरे, मैं आपको बताता हूं। प्रैक्टिकल में पूरे नंबर लाने की दो शर्तें होती है, दो शर्तें। पहली शर्त कि आंसर सही होना चाहिए, दूसरी शर्त प्रेजेंटेशन ठीक होनी चाहिए, आंसर पढ़ने वाले को मजा आना चाहिए। ज्यादातर स्टूडेंट्स पहली शर्त को पूरा करते हैं, ज्यादातर स्टूडेंट्स आंसर को करेक्ट लिखते हैं। मैं सही कह रहा हूं, मैं जानता हूं आपके बारे में, आपको सब कुछ आता है, लेकिन अगर रिजल्ट में कहीं आप लैक करते हैं तो उसके पीछे है दूसरी शर्त, प्रेजेंटेशन। आप अपने आप के प्रेजेंटेशन की बड़ी चिंता करते हैं साहब, बड़े अच्छे ढंग से कपड़े पहनते हैं, किसी को इंप्रेस करना है, लेकिन जब आप अपना आंसर प्रोड्यूस करते हैं पेपर चेक करने वाले के सामने, तो बुरा मत मानिएगा साहब, ये आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं है, उसको बुरा लग जाता है, कहते हैं इसकी हैंडराइटिंग खराब है साहब, समझ में नहीं आ रहा लिखा क्या इसने। प्रॉपर वे में आंसर लिखिए, जिस तरीके से स्टैंडर्ड फॉर्मेट्स होते हैं, सामने वाले को इंप्रेस करिए। इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूं, सीए में जो रैंक लेकर आते हैं और जो रैंक से चूक जाते हैं उनमें बेसिक डिफरेंस क्या है। जो रैंक लेकर आते हैं उनके आंसर में दो खूबियां होती हैं, एक उनके आंसर करेक्ट हैं और दूसरी खूबी उनका प्रेजेंटेशन परफेक्ट है। और जो रैंक से चूक जाते हैं ये वो स्टूडेंट होते हैं जिनके आंसर तो करेक्ट होते हैं तो प्रेजेंटेशन में मार खा जाते हैं। तो इसीलिए आइए इस सब्जेक्ट की यानी financial management and economics for finance की पढ़ाई को शुरू किया जाए, ऑफिशियली शुरू करा जाए। अभी तक तो मैं आपको सिर्फ इस पेपर से इंट्रोड्यूस ही करवा रहा था, तो अब टाइम आ गया है इसको शुरू किया जाए। आज की पहली क्लास में अभी जितनी क्लास बची है मैं उसमें इकोनॉमिक्स का कंसेप्ट उठाने वाला नहीं हूं, उसमें मैं आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट वॉल्यूम नंबर वन से इंट्रोड्यूस करवाना चाहता हूं। ओके जी, तो एक काम करते हैं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट वॉल्यूम नंबर वन, बच्चों स्टूडेंट्स बुक आपके पास है ही, आप देख सकते हैं कि बुक का जो पहला पेज है उसमें आपको वॉल्यूम नंबर वन का इंडेक्स साफ तौर पे मिल जाएगा। देख सकते हैं जो पेज नंबर वन है, मेरे पास भी बुक है, मेरे पास भी बुक है, उसमें भी ये है पेज नंबर वन, आप देख सकते हैं इसमें एज इट इज यही इंडेक्स है। वेरी गुड जी। Okay, volume number one, financial management and economics for finance, कितने चैप्टर्स इसमें हैं? चैप्टर्स के नाम हैं leverage analysis, capital budgeting, working capital, international trade, fiscal policy. आप देख सकते हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चंस, कितने प्रैक्टिकल क्वेश्चन मेन है जो मैं आपको क्लास में करवा के दूंगा, कितने क्वेश्चन आपकी खुद की प्रैक्टिस के हैं, अकेले वॉल्यूम नंबर वन में टोटल कितने चैप्टर्स हैं, डिटेल्स आपके सामने हैं। आप ये भी देख सकते हैं कि जो इंटरनेशनल ट्रेड है, आप देख सकते हैं जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसमें यहां पर कुछ नहीं लिखा हुआ है ही कुछ नहीं, वो सब कहां है, वो यहां है, पेज नंबर 4.1 टू 4.58। आप देख सकते हैं जो फिस्कल पॉलिसी है पेज नंबर 5.1 टू 5.40, और ये सारे के सारे ब्लैंक पेजेस हैं। वॉल्यूम नंबर वन आप चेक कर सकते हैं, सब ब्लैंक पेजेस हैं। मैं ना प्रोवाइड करा के देता स्टूडेंट्स को प्रिंटेड नोट्स, और मैं ये कहूं कि प्रिंटेड नोट्स पे डिस्कशन कर लेते हैं और स्टूडेंट सब कुछ खुद ही याद कर लेगा। भैया ये मैं आपका काम ना मुश्किल नहीं करना चाहता, मैं जानता हूं कि खाली वही बच्चे पेपर में अच्छे नंबर लेकर आते हैं जो नोट्स क्लास में लिखते हैं, अच्छे ढंग से याद करते हैं, और पेपर में तभी वो अच्छे ढंग से रिप्रोड्यूस भी कर पाते हैं। आज मैं जो चैप्टर शुरू करने जा रहा हूं अब, उसका नाम है LEVERAGE ANALYSIS. LEVERAGE ANALYSIS का जो पहला कंसेप्ट है, ये कोई बहुत ज्यादा मुश्किल कंसेप्ट नहीं है। ये जो LEVERAGE ANALYSIS का कंसेप्ट है, ये आज की क्लास जो बची हुई है और आने वाली तीन क्लासेस में ये बड़े आराम से कंप्लीट हो जाएगा, यानी इसको कंप्लीट करने में हमको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। फिर उसके बाद जो कैपिटल बजटिंग का चैप्टर है, कैपिटल बजटिंग का जो चैप्टर है, इसको कवर करने में हमको बहुत ज्यादा क्लासेस लग सकती हैं। अप्रोक्सीमेटली 25 क्लासेस भी मुझे इसमें लग सकती हैं। 25 क्लासेस सोच लीजिए।
वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, इसमें मेरे को 16 क्लासेस लग सकती हैं। ये LEVERAGE में तो खैर 4 क्लासेस मैं आपको बता ही चुका हूं। इसका मतलब जो वॉल्यूम नंबर 1 है उसमें जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एस्पेक्ट है उसमें टोटल 45 क्लासेस इसमें मुझे लगती हुई नजर आ रही हैं। और जब तक फाइनेंशियल मैनेजमेंट कवर होगा तब तक इंटरनेशनल ट्रेड और फिस्कल पॉलिसी भी साथ-साथ कवर होता ही जाएगा। अच्छा, अब टाइम आ गया है, हम लोग चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं और चैप्टर का नाम है LEVERAGE ANALYSIS। स्टूडेंट्स, आप चाहें तो यहां पर अगर आपकी मर्जी हो तो आप थोड़ी देर का ब्रेक ले सकते हैं और ब्रेक के बाद आप आना चाहें तो आपकी मर्जी, और अगर आप कहते हो नहीं जी ब्रेक ब्रेक की क्या जरूरत है, अच्छा खासा मजा आ रहा है, तो फिर क्लास कंटिन्यू करिए, चॉइस आपकी। या तो आप लोग ब्रेक के बाद वापस आ गए हैं, पर बड़े सारे स्टूडेंट्स शायद ब्रेक में गए ही ना हो, सोचते हैं अरे भैया क्लास चल रही है आगे बढ़ाते हैं। तो देखो भैया ऐसा है, अब हम जो पहला चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, उसका नाम है LEVERAGE ANALYSIS। उसकी हेडिंग मैंने पहले से डाल ली है, वॉल्यूम नंबर 1 और चैप्टर नंबर 1। मेरे प्यारे बच्चों, नॉर्मली मैं ये काम करता नहीं हूं, पर मैंने पहले से ही, आप देख सकते हैं अपनी राइट हैंड साइड पर मैंने कुछ पहले से लिखा हुआ है। अच्छा, मैं ये चाहता हूं कि आप इसको सिर्फ सुन लीजिए, आप इसको लिखिएगा मत। आपको लिखवाना होता तो मैं खुद ही लिखवा देता, इसको लिखने में बिना बात के आपका समय बर्बाद होगा, इसलिए प्लीज आप इसको सिर्फ सुन लीजिए, समझ लीजिए। देखो, जैसे आप trading P and L account बनाते हैं वैसे इनकम स्टेटमेंट भी बनती है। इनकम स्टेटमेंट की शुरुआत कहां से होती है? देखिए, सबसे पहले लिखा जाता है सेल्स। आप भी ट्रेडिंग अकाउंट की क्रेडिट साइड पर सेल्स लिखते ही हैं। फिर आप देख रहे हैं कि मैंने सेल्स में से माइनस करा है वेरिएबल कॉस्ट, और आप लोग ग्रुप 1 में कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटिंग में मार्जिनल कॉस्टिंग का चैप्टर पढ़कर आए हैं, आप जानते हैं कि सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट डिडक्ट करने के बाद जो अमाउंट आता है उसको कंट्रीब्यूशन कहते हैं। हालांकि ऐसे भी कुछ स्टूडेंट्स हैं जो सीए फाउंडेशन को क्लियर करने के बाद ग्रुप 1 की तैयारी बाद में करते हैं, ग्रुप 2 की तैयारी पहले करते हैं। ऐसे बहुत ज्यादा नहीं, बहुत कम स्टूडेंट होते हैं। तो उन स्टूडेंट्स को यह समझाने में हमें बड़ी परेशानी होती है कि सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करके जो अमाउंट आता है उसे कंट्रीब्यूशन कैसे कहा जा सकता है।
तो लेकिन कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटिंग जो पढ़कर आए हैं, मार्जिनल कॉस्टिंग के स्टूडेंट आप जानते ही हैं। कंट्रीब्यूशन में से आप जैसे ही फिक्स कॉस्ट माइनस करते हो तो आपको यह पता चल जाता है कि आपने अपने बिजनेस से प्रॉफिट कितना कमाया है, और बिजनेस से कमाने वाले प्रॉफिट को कहते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट, और इसको एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है, वो है EBIT, earnings before interest and tax. इसमें से आप जैसे ही इंटरेस्ट ऑन डेप्ट कैपिटल माइनस करते हैं, जैसे मान लीजिए आपने डिबेंचर्स ले रखे हैं, बैंक से लोन ले रखा है, उस पर आपको इंटरेस्ट देना पड़ता है। इंटरेस्ट माइनस करते ही आपको पता चल जाता है ईबीटी, अर्निंग्स बिफोर टैक्स। फिर हम माइनस करते हैं टैक्स। देखो ऐसा है, टैक्स माइनस करते आ जाता है अर्निंग आफ्टर टैक्स। उसमें फिर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मिलने वाला डिविडेंड जैसे ही माइनस होता है, हमको वो नेट इनकम पता चल जाती है जो इक्विटी शेयर होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट होनी होती है, और उसको जब आप नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से डिवाइड करते हैं तो अर्निंग पर शेयर आ जाता है। स्टूडेंट्स, मैं जानता हूं कि आप ये फॉर्मेट स्कूल लेवल से पढ़ते आ रहे हैं, मैं नहीं चाहता था ये फॉर्मेट अभी आप लिखें, इसमें आपका फालतू का समय ही बर्बाद होता, लेकिन आपको ये फॉर्मेट मालूम है। ये फॉर्मेट मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि इसको बेस बनाकर मैं एक चैप्टर शुरू करने वाला हूं। उस चैप्टर का नाम है LEVERAGE ANALYSIS। इससे पहले कि मैं LEVERAGE ANALYSIS के थ्योरी के नोट्स की तरफ आऊं, एक हल्की सी अंडरस्टैंडिंग क्लियर करते हैं। मेरी इस अंडरस्टैंडिंग में मेरे साथ पार्टिसिपेट करिएगा। मैं आपके सामने एक सीधा सा सवाल पूछता हूं, लिखने की अभी कोई आवश्यकता नहीं। आप देख सकते हैं इनकम स्टेटमेंट की शुरुआत सेल से होती है, इसका मतलब ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, और इसकी ये खत्म कहां होता है, ईपीएस पे, ये इसका एंडिंग पॉइंट है। मान लीजिए आपको एक बात पता चली कि कंपनी की सेल अगर 10% बढ़ जाए, ध्यान से सुनेगा, यहां से आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट का बड़ा इंपॉर्टेंट बेस समझ में आने वाला है, और आपको यह पता चल गया कि कंपनी का अर्निंग पर शेयर 50% बढ़ जाएगा, तो इससे आपके दिमाग में क्या कंक्लूजन निकल कर आता है, कंक्लूजन को पकड़िएगा। इस कंक्लूजन का मतलब है कि कंपनी के अच्छे दिन तो कम हैं, सिर्फ 10% सेल बढ़ी, शेयर होल्डर के अच्छे दिन ज्यादा हैं क्योंकि उसका ईपीएस 50% बढ़ा। सोचिए, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, कंपनी अपने शेयर होल्डर्स में क्या बांटती है? क्या कंपनी सेल को शेयर होल्डर में बांटती है? आप कहेंगे नहीं, कंपनी शेयर होल्डर में बांटती है प्रॉफिट, और प्रॉफिट का इंडिकेशन होता है अर्निंग पर शेयर। तो जैसे मान लीजिए मार्केट में यह खबर आएगी कि कंपनी का इनकम स्टेटमेंट ऐसे बना हुआ है कि सेल अगर 10% बढ़ जाए तो अर्निंग पर शेयर 50% बढ़ जाएगा, तो शेयर होल्डर को बड़ी खुशी होगी, शेयर होल्डर को लगेगा तो बड़ी अच्छी कंपनी है।
और जो इस कंपनी का शेयर होल्डर नहीं भी है अब वो इसका शेयर होल्डर बनना चाहेगा, मार्केट में इसकी डिमांड बढ़ेगी। डिमांड बढ़ेगी का मतलब यह है कि जो उसका मार्केट प्राइस है उसमें अपवर्ड ट्रेंड होगा, मार्केट प्राइस बढ़ेगा, तो इससे मार्केट प्राइस को अपवर्ड एक तरीके से पुश मिलता है। लेकिन अगर मैं रिवर्स डायरेक्शन में सोचूं और आपको मैं ये कहूं कि अगर कंपनी की सेल में 10% की गिरावट हो जाए तो ईपीएस 50% गिर जाएगा, तो आपको बुरा लगने लगेगा। और अगर आपको लगता है कि रिसेशन का पीरियड चल रहा है, कंपनी की सेल गिर सकती है, तो इंडिकेशन यह निकल कर आएगा कि कंपनी के बुरे दिन तो कम हैं, हमारे शेयर होल्डर के बुरे दिन ज्यादा हो जाते हैं। तो बच्चों, लेकिन ये जो रिलेशनशिप है कि एक वेरिएबल में इतना चेंज आता है तो दूसरे वेरिएबल में कितना चेंज आएगा, ये रिलेशनशिप कौन हमको पढ़ा कर देता है, उस चैप्टर का नाम है LEVERAGE. LEVERAGE इतना छोटा चैप्टर नहीं है कि सेल्स और ईपीएस को कंपेयर करे, ये तो सिर्फ मैंने आपको उदाहरण के तौर पर बताया। मान लीजिए कोई ये जानना चाहे कि सेल्स और कंट्रीब्यूशन में क्या रिलेशनशिप है, कोई जानना चाहे सेल्स और ईबीआईटी में क्या रिलेशनशिप है, कोई जानना चाहे ईबीआईटी और ईबीटी में क्या रिलेशनशिप है। मेरे बच्चों, इतने सारे नाम आपको दिख रहे हैं, इनमें से कोई दो नाम आप अपनी पसंद के उठाएं और मेरे से सवाल पूछें कि इन दोनों में आपस में क्या रिश्ता है। यानी अगर एक वेरिएबल में थोड़ा सा बदलाव आता है तो दूसरे में कितना बड़ा या भारी भरकम बदलाव आएगा। ये जो बदलाव एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, इस जुड़े हुए बदलाव को पढ़ने के लिए जो चैप्टर बनाया गया उस चैप्टर का नाम है LEVERAGE ANALYSIS। अच्छा, अब एक काम करते हैं, अब हम लिखने का काम शुरू करें। आप देख सकते हैं वॉल्यूम नंबर 1, पहला चैप्टर नाम है LEVERAGE ANALYSIS। आप एक काम करिए साहब, बुक निकालिए और बुक में पेज नंबर 1.1 पर आ जाइए। चलिए, बिल्कुल देरी मत करिए, पेज नंबर 1.1 पर आप आ जाइए। आप देख रहे हैं कि पेज नंबर 1.1 पर एक हेडिंग है और वो हेडिंग क्या है? LEVERAGE एंड इट्स टाइप्स। यही हेडिंग है ना? वेरी गुड, हेडिंग है LEVERAGE एंड इट्स टाइप्स। ओके, आप जानते हो थ्योरी के लिए अलग से कॉपी नहीं बनानी है, सब इसी में लिखना है।
अच्छा, मैं जानता हूं कि आप प्रैक्टिकल क्वेश्चन पर आना चाहते हैं, पर प्यारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन पर मैं आपको सीधे कैसे ले आऊं? मैं तो आज की क्लास में बस मुश्किल से एक ही प्रैक्टिकल क्वेश्चन करवा पाऊंगा, जो इस चैप्टर का क्वेश्चन नंबर वन है। पहले मुझे आपको थ्योरेटिकली इस चैप्टर को पढ़ने के लिए तैयार भी तो करना है। तो आइए पहले जरा कंसेप्ट को समझे और बेसिक को समझे। तो आइए थ्योरी का नोट लिखना शुरू करते हैं। पेज नंबर 1.1 पर लिखना शुरू करें। Point number one, point number one, leverage is derived from the word lever. तो मेरे प्यारे बच्चों, LEVERAGE शब्द को कहां से निकाला गया? LEVERAGE शब्द को लीवर से निकाला गया। अच्छा, जब मैं लीवर कहता हूं तो मेरा मतलब, मेरा मतलब जॉनी लीवर नहीं है, हिंदुस्तान लीवर भी नहीं है साहब। मैं कहना क्या चाहता हूं साहब, सुनिए। लीवर, अब लीवर की जरा कॉमन अंडरस्टैंडिंग की तरफ जाइएगा। लीवर की कॉमन अंडरस्टैंडिंग क्या है? Lever means a small object. Lever यानी एक छोटा object. Lever means a small object which has the potential, which has the potential of moving, moving heavy objects with small force. हम्म, ये है जी पॉइंट नंबर वन। देखो बच्चों, आपके पास जो मोटरसाइकिल है कितने किलो की है साहब पता नहीं साहब, मैं अंदाजे लगा सकता हूं सौ किलो के आसपास तो होगी ही। कार है कितनी भारी भरकम है, बस है और भारी, एरोप्लेन और भारी। पर आप बताइए कि जब ड्राइवर उसको चलाता है तो उसके लिए वो क्या करता है साहब? अपने इन्हीं हाथों का इस्तेमाल करता है साहब। हल्का सा गियर ऐसे करके किया, रेस दी और गाड़ी चल पड़ी। है कमाल करते हैं साहब, इतनी भारी भरकम गाड़ी आप इतनी स्मॉल फोर्स के साथ कैसे पुश कर सकते हो साहब? आप कहते हो सर यही तो लीवर की पावर है। लीवर का मतलब छोटा सा इंस्ट्रूमेंट, पर उसके अंदर इतनी ताकत है कि वो दुनिया के भारी से भारी ऑब्जेक्ट को मूव कर सकता है या शिफ्ट कर सकता है। वहां से हमने लीवर शब्द उठाया और लीवर शब्द से टर्म बना डाला LEVERAGE ANALYSIS। अब आप कहेंगे चलो ठीक है साहब, लीवर का मतलब समझ में आ गया। अब आप हमको बताइए जो LEVERAGE ANALYSIS चैप्टर बनाया गया है ये किस ऑब्जेक्टिव के लिए बनाया गया है? मैं फिर बता रहा हूं साहब, थ्योरी के नोट अपनी कॉपी पे लिखिए, इसी बुक में लिखने, अलग से किसी कॉपी पे नहीं लिखने, फालतू में कोई और कॉपी मत खराब करिए अपनी। पॉइंट नंबर टू की तरफ आएगा साहब। LEVERAGE ANALYSIS helps us in understanding. LEVERAGE ANALYSIS helps us in understanding the heavy impact, the heavy impact on one financial variable, the heavy impact on one financial variable due to small impact, due to small impact in other financial variable. Okay, अब बच्चों इतना लिखने के बाद आप थोड़ी देर के लिए रुक जाइएगा और मुझे मेरी बात को समझाने का मौका दें।
LEVERAGE ANALYSIS का चैप्टर आपकी फाइनेंशियल स्टडी का पार्ट इसलिए है, किस लिए है कि कोई अगर ये जानना चाहे कि सेल्स में अगर थोड़ा सा चेंज आ जाए, थोड़ा सा, तो बताओ EBIT, EBT, EAT, EPS में कितना भारी भरकम चेंज होगा। वहीं से लीवर टर्म का सिग्निफिकेंस समझ में आता है। सुनिए मैं क्या कह रहा हूं, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू सुनिए। अगर इतने सारे फाइनेंशियल वेरिएबल्स के आपको नाम दिख रहे हैं, sales, variable cost, contribution, EBIT, EBT, EAT, EPS, इसमें किसी एक वेरिएबल में, किसी एक फाइनेंशियल वेरिएबल में अगर थोड़ा सा चेंज हो जाए तो दूसरे फाइनेंशियल वेरिएबल में कितना बड़ा चेंज होगा, कितना भारी चेंज होगा, यह जानने के लिए जो चैप्टर बनाया गया, एग्जिस्टेंस में लाया गया, उस चैप्टर का नाम है LEVERAGE ANALYSIS। Okay, page number 1.1 पर आप इस समय हैं। LEVERAGE एंड इट्स टाइप्स के थ्योरी के नोट को हम लोग पढ़ रहे हैं। दो पॉइंट हम लिख चुके हैं, आइए इसी पेज पर रहें और हम पॉइंट नंबर 3 लिखें। पॉइंट नंबर 3 की हेडिंग मैं डाल रहा हूं, आप भी मेरे साथ लिखिए, एग्जाम्पल। <clears throat> ओके, जो कुछ भी हमने पॉइंट नंबर 1 और 2 में लिखा, आइए उसको एक एग्जाम्पल में आपके सामने हम प्रोड्यूस करने की कोशिश करते हैं। ए स्मॉल इंक्रीज और decrease in sales may lead to huge increase or decrease in profit earning capacity. सही बात है जी। सेल में थोड़ा सा बदलाव आ जाए, भले पॉजिटिव या नेगेटिव डायरेक्शन में जाए, तो प्रॉफिट अर्निंग कैपेसिटी में बदलाव बहुत ज्यादा हो सकता है, भले ही वो पॉजिटिव या नेगेटिव डायरेक्शन में क्यों ना जाए। आप लिखेंगे इसी के आगे, बेस्ड ऑन दिस, इस इंफॉर्मेशन को बेस बनाकर the share holders The shareholders may decide to retain or dispose their shareholding. ऐसा है, शेयर होल्डर्स को ना एक बहुत जरूरी डिसीजन लेना पड़ता है, और वो ये कि अगर कंपनी सही डायरेक्शन में आगे बढ़ रही है तो हमें कंपनी के साथ बने रहना है, हमें कंपनी का साथ नहीं छोड़ना, यानी हमने शेयर्स नहीं बेचने। और जो हो सकता है जिन्होंने अभी तक इस कंपनी के शेयर ना खरीदे हों, उन्हें भी फैसला लेना पड़ता है कि क्या हम ऐसी कंपनी का शेयर खरीदें या ना। तो LEVERAGE ANALYSIS इन दोनों लोगों को मैसेज पहुंचाने की कोशिश करती है कि इस कंपनी के शेयर को होल्ड करना सही है, परचेज करना सही है, या इसको सेल करके इसमें से बाहर निकल जाना सही है। इसी के आगे आप लिखेंगे LEVERAGE ANALYSIS is helpful in taking such decisions. अच्छा मेरे प्यारे बच्चों, जब तक हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन में नहीं जाएंगे ऑफ कोर्स आपको यह पता नहीं चलेगा कि कैलकुलेशन होती कैसे, लेकिन आप मेरी मजबूरी समझिए, मैं आपको सीधे प्रैक्टिकल क्वेश्चन में कैसे लेके जा सकता हूं। मुझे आपको थ्योरेटिकली ये सारी बातें तो बतानी ही हैं। वैसे इस समय आप लिख रहे हैं पेज नंबर 1.1, हेडिंग है LEVERAGE एंड इट्स टाइप्स। अब तक हमने LEVERAGE की अंडरस्टैंडिंग को क्लियर किया है, अब जरा इसके टाइप्स पर आते हैं और इसी पेज पर हमने वो टाइप्स के बारे में हल्का सा इंट्रोडक्शन भी देना है, और वो जितने भी टाइप्स हैं हम उनको आने वाले पेजेस में उसका डिटेल डिस्कशन भी करेंगे। तो मैं इसको थोड़ा सा ऊपर बढ़ा लेता हूं। पॉइंट नंबर फोर, पॉइंट नंबर फोर की देखिए मैंने हेडिंग डाली है टाइप्स ऑफ लेवरेजेस। अच्छा, जब मैं कहता हूं types of leverages, types of relationships, ये हमारे पास टोटल तीन हैं। उसमें जो पहला है उसका नाम है ऑपरेटिंग LEVERAGE।
बच्चों, आप जानते हो, आप अकाउंट्स के स्टूडेंट्स रहे हैं, आप ऑपरेटिंग टर्म का मतलब जानते हैं। ऑपरेटिंग का मतलब होता है बिजनेस रिलेटेड। इसका मतलब यहां पर हम वो वाला LEVERAGE, वो वाला रिलेशनशिप आपको पढ़ाएंगे जो बिजनेस की मेन एक्टिविटी से रिलेटेड है। आप लिखेंगे here main business activities, main business activities are evaluated. अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको जो इनकम स्टेटमेंट बताई थी, उस इनकम स्टेटमेंट की शुरुआत हुई थी सेल से। उसमें से जो वेरिएबल कॉस्ट माइनस हुआ, जो फिक्स्ड कॉस्ट माइनस हुआ, ये दोनों को जो दोनों कॉस्ट थी ये बिजनेस रिलेटेड कॉस्ट थी। जैसे मैं बिजनेस करता हूं तो साहब मुझे अपने एम्प्लॉइज को सैलरी देनी पड़ती है, रॉ मटेरियल खरीदना पड़ता है, बिल्डिंग का रेंट देना पड़ता है, भले ये वेरिएबल कॉस्ट हो या फिक्स कॉस्ट हो, पर ये बिजनेस रिलेटेड कॉस्ट होती है। तो जब हमारा ध्यान खाली इन बातों पर होता है और हम कोई LEVERAGE का कंसेप्ट एनालाइज करने की कोशिश करते हैं तो उसे हम कहते हैं ऑपरेटिंग LEVERAGE। तो आप लिखेंगे here we concentrate on, हमारा ध्यान किन बातों पर होता है? हम सेल्स के बारे में सोचते हैं, हम वेरिएबल कॉस्ट के बारे में सोचते हैं, कंट्रीब्यूशन के बारे में सोचते हैं, हम फिक्स्ड कॉस्ट के बारे में भी इवेल्युएट करते हैं, और लास्ट में ईबीआईटी। आप ईबीआईटी को ऑफ कोर्स कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी कह सकते हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट का तो खैर मतलब ही यही होता है कि आप कंपनी की ऑपरेटिंग या मेन बिजनेस एक्टिविटीज को इवेल्युएट करना चाहते हैं। बच्चों, जब मैं आगे बढ़ता हूं, जैसे मैं कहता हूं मैंने डिबेंचर्स पर इंटरेस्ट पे करा, तो माफ कीजिए इंटरेस्ट पे करना आपकी बिजनेस एक्टिविटी नहीं है। यह आपका बिजनेस नहीं था कि आप लोन लेकर बिजनेस करेंगे। आप प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देते हैं, ये आपका बिजनेस नहीं है।
ये है चूंकि आपको पैसों की प्रॉब्लम है इसलिए आप लोन लेते हैं या प्रेफरेंस शेयर इशू करते हैं, ये आपकी फाइनेंस अरेंजमेंट प्रॉब्लम है और कुछ नहीं। इसलिए वो वाला जो LEVERAGE है वो इसमें कवर नहीं होता। वो कवर कहां पर होता है मैं आपको बताना चाहूंगा, वो पॉइंट नंबर बी में कवर होता है। उसको हम लोग टेक्निकली कहते हैं फाइनेंशियल LEVERAGE। जैसा कि इसके नाम से पता चल रहा है कि ये फाइनेंस अरेंजमेंट एक्टिविटीज को इवेलुएट करता है, तो आप लिखेंगे here finance arrangement activities are evaluated. Okay, और जब ये वाला LEVERAGE इवेल्युएट होता है तो कौन-कौन से फैक्टर्स को इवेल्युएट किया जाता है, किन पर हमारा कंसंट्रेशन चला जाता है। हियर वी कंसंट्रेट ऑन, बाकी सारे जितने भी फैक्टर्स हैं जो ऑपरेटिंग LEVERAGE के हैं उनको छोड़ दीजिए, फिर हम यहां पर आ जाते हैं। Here we concentrate on interest on डेप्ट capital, preference dividend, earning before tax, earning after tax and EPS. आप मेरा पॉइंट ऑफ व्यू समझ रहे हैं। हमने अपनी जो इनकम स्टेटमेंट है उसको दो हिस्सों में भाग, भाग कर दिया, डिवाइड कर दिया। पहले हिस्से में हम लोगों ने बिजनेस की मेन एक्टिविटीज को पकड़ा, जिसमें sales, variable cost, fix cost, contribution, EBIT सारा हिस्सा आ रहा था। उसके बाद जो बाकी का हिस्सा था, जो ईबीआईटी से आगे का हिस्सा था, जिसमें हम इंटरेस्ट के बारे में बात करते थे, हम earning before tax, earning after tax, earning per share, preference dividend, ये सारे मैटर डिस्कस करते थे। ये सारे के सारे कहां चले गए? ये चले गए फाइनेंशियल LEVERAGE में। एक और लिखिएगा नंबर सी, कंबाइंड LEVERAGE।
बच्चों जैसा कि इसका नाम है कंबाइंड LEVERAGE, कंबाइंड LEVERAGE कहता है कि हम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज पर भी इवैल्यूएशन चाहते हैं और हम फाइनेंस अरेंजमेंट एक्टिविटीज पर भी इवैल्यूएशन चाहते हैं। तो जब हम दोनों के इवैल्यूएशन को इकट्ठा कर देते हैं, जब हम दोनों के इवैल्यूएशन पर इकट्ठे बात करते हैं, तो उसको हमने नाम दिया कंबाइंड LEVERAGE। तो आप लिखेंगे here the business main activities, the business main activities as well as, as well as the finance arrangement, as well as the finance arrangement activities are evaluated in a joint manner. अच्छा बच्चों, पेज नंबर 1.1 का थ्योरी का नोट यहां जाके कंप्लीट होता है। पेज नंबर 1.1, पेज नंबर 1.1 में मैंने आपको पहले मैंने इनकम स्टेटमेंट का एक फॉर्मेट बताया, ये बताया कि LEVERAGE टर्म, लीवर टर्म आपस में क्या रिलेशनशिप था, LEVERAGE एनालिसिस जो फाइनेंशियल एनालिसिस में है वो किस ऑब्जेक्टिव के कारण है। फिर एक छोटा सा एग्जांपल मैंने दिया जिसमें मैंने बताया कि सेल के बढ़ने कम होने से, ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बढ़ने कम होने से शेयर होल्डर्स डिसीजंस कैसे लिया करते हैं। फिर मैंने आपको तीनों तरीके के लीवरेजेस के हल्के हल्के नोट लिखवा कर दिए। अब जैसा कि आप देख सकते हैं, जो अगला पेज है पेज नंबर 1.2, उसका अगला पेज पेज नंबर 1.3, फिर अगला पेज पेज नंबर 1.4। इसमें मुझे आपको ऑपरेटिंग LEVERAGE, फाइनेंशियल LEVERAGE और कंबाइंड LEVERAGE के डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन लिखवा कर देने और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस का फिर नंबर भी आएगा। अच्छा, अभी आज की क्लास में मेरा टारगेट क्या है मैं आपको अभी बता देता हूं। मैं अभी आपको एक और थ्योरी का नोट जो कि अगले पेज पर है, पेज नंबर 1.2, वो लिखवा के दूंगा और उसके साथ साथ आज हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर 1 भी करेंगे। मैं ये मानता हूं कि आज की क्लास चूंकि पहली क्लास है तो ये थ्योरेटिकल बेस पे ज्यादा चली गई, और खाली थ्योरेटिकल बेस की क्लास हो तो उसको पढ़ना, उसको बर्दाश्त करना मुश्किल होता ही है।
पर बच्चों अब तो आप ग्रुप टू के स्टूडेंट्स हो, आप जानते हो, ग्रुप वन से आप होकर आए हो, आप जानते हैं कि कोई भी चैप्टर, कोई भी सब्जेक्ट क्यों ना पढ़ा जाए, उसकी पहली क्लास जो है वो थ्योरेटिकल बेस पर जाती ही जाती है। हाँ, अगली क्लास से ऑफ कोर्स फिर हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन की तरफ जरूर आएंगे, लेकिन आइए और समय बर्बाद नहीं करते हैं। इतना सब आप लोगों ने कॉपी कर लिया है, मुझे अपना नया पेज बना लेना चाहिए और मैं आपका ध्यान अब पेज नंबर 1.2 की तरफ ले आता हूं। पेज नंबर 1.2 पर आप देख सकते हैं पहले से हेडिंग डली हुई है और वो हेडिंग है ऑपरेटिंग LEVERAGE। वेरी गुड जी, बहुत अच्छे। हाँ जी, तो ऑपरेटिंग LEVERAGE का थ्योरी का नोट पहले लिख लिया जाए, फिर हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की तरफ आपको लेकर चलेंगे। तो आप एक काम करिएगा, इसका पॉइंट नंबर वन लिखेगा फार्मूला। चलिए शाबाश, पॉइंट नंबर वन लिखेगा फार्मूला। आराम से सारी बातें समझ लेते हैं। शुरुआत हम करते हैं फार्मूले से। Degree of operating leverage DOL is equal to, इसमें हमने जो डिग्री टर्म यूज किया है वो क्यों यूज किया है बस अभी आपको बताता हूं। पहले जरा फार्मूला लिखिएगा साहब। फार्मूला है percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. बच्चों आराम से पहले फार्मूला लिख लीजिए और मेरे छोटे से सवाल का जवाब दीजिएगा, और वो सवाल ये है कि सेल्स से ईबीआईटी तक कैसे पहुंचा जाता है? कैसे पहुंचा जाता है? आप कहोगे सर वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दो और फिक्स कॉस्ट माइनस कर दो। आप खुद इस बात को मानते हो कि फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट दोनों बिजनेस रिलेटेड कॉस्ट होती है, सही बात है ना? अब बिजनेस रिलेटेड कॉस्ट माइनस करोगे तो बिजनेस रिलेटेड प्रॉफिट ही आएगा। तो हमने तो इस LEVERAGE का नाम बड़ा सही डाल रखा है, ऑपरेटिंग LEVERAGE। ये दो बातों को कंपेयर करता है, एक बिजनेस से होने वाली सेल, दूसरा बिजनेस से होने वाला प्रॉफिट।
अब आप पॉइंट नंबर टू पर आइएगा। पॉइंट नंबर टू की हेडिंग है ऑब्जेक्टिव। हाँ जी, जो लोग LEVERAGE पढ़ते हैं या उसके बेसिस पे कंक्लूजन एस्टेब्लिश करना चाहते हैं, आखिरकार उनके दिमाग में क्या बात घूम रही होती है, आप लिखेंगे with the help of operating leverage we come to know the huge impact on EBIT due to small change in sales value. आप जानते हो LEVERAGE का तो ऑब्जेक्टिव ही यही है कि अगर एक फाइनेंशियल वेरिएबल में छोटा सा बदलाव आ जाए तो दूसरे फाइनेंशियल वेरिएबल में कितना बड़ा बदलाव आता है। तो यहां पर मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि सेल्स में छोटा सा बदलाव आए तो EBIT यानी बिजनेस से होने वाले प्रॉफिट में कितना बड़ा बदलाव आता है। इस ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखते हुए ऑपरेटिंग LEVERAGE नाम का कंसेप्ट एग्जिस्टेंस में लाया गया। फॉर एग्जाम्पल, इसी बात को आगे बढ़ाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इफ DOL यानी degree of operating leverage of a company is, मान लीजिए कोई कंपनी कहती है कि हमारा ऑपरेटिंग LEVERAGE है सिक्स टाइम्स, हमारा ऑपरेटिंग LEVERAGE है six times, it means that, it means that one percent, one percent के ब्रैकेट में मैंने लिखा small, one percent change in sales will produce will produce six percent, six percent, six percent के ब्रैकेट में मैंने लिखा huge, will produce six percentage change in EBIT। तो मेरे प्यारे बच्चों, इसका मतलब यह है सेल्स का एक परसेंट यानी छोटा सा चेंज ईबीआईटी में छह परसेंट यानी एक बड़ा चेंज लेकर आएगा। और ये जो चेंज हमको पता चलता है, इसको पता करने का हमने कितना सिंपल फार्मूला अडॉप्ट कर रखा है। फार्मूला है percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. आप कहेंगे सर पॉइंट नंबर वन ठीक है, आपने फार्मूला बताया, पॉइंट नंबर टू में आपने हमको ऑब्जेक्टिव बताया, लेकिन अपने को ना बात को इतने अच्छे ढंग से समझ में आई नहीं। तो मेरे प्यारे बच्चों, बात को अच्छे ढंग से समझने के लिए आप इसी पेज पर रहें और पॉइंट नंबर थ्री लिखें। अगर बात अच्छे ढंग से समझ में ना आ रही हो तो एग्जाम्पल की मदद से हम कितनी भी मुश्किल सिचुएशन को समझ सकते हैं। अब एक एग्जाम्पल मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं, आप इस एग्जाम्पल को आ, कुछ एजम्पशन के बेसिस पर अंडरस्टैंड करने की कोशिश करिएगा। तो देखिएगा मैं क्या लिख रहा हूं। मैं एक हेडिंग डाल रहा हूं पर्टिकुलर्स, मैं दूसरी हेडिंग डाल रहा हूं ओरिजिनल सिचुएशन, आप इसको एग्जिस्टिंग सिचुएशन भी कह सकते हैं। ओरिजिनल यानी अभी तक का सिचुएशन, आप इसको एग्जिस्टिंग सिचुएशन भी कह सकते हैं। तीसरी हेडिंग मैं डाल रहा हूं प्रपोज सिचुएशन, आप इसको न्यू सिचुएशन भी कह सकते हैं। उसके बाद लास्ट में चेंज। अच्छा, जब मैं कहता हूं चेंज तो मेरा मतलब है दो बातें, एक है अमाउंट और दूसरा है परसेंटेज। अब बच्चों मैं कुछ एजम्पशंस लूंगा, कुछ बातें मैं अपनी तरफ से एज्यूम करूंगा, इससे आपको इस कंसेप्ट को आसानी से समझ में आपको मदद मिलेगी। तो सुनिएगा, मैं सबसे पहले क्या लिख रहा हूं। पहले मैं लिख रहा हूं आउटपुट। मान लीजिए कंपनी इस समय दस हजार यूनिट बना रही है, ये हमारी एग्जिस्टिंग सिचुएशन है। फर्दर मानिए कंपनी फ्यूचर में पंद्रह हजार यूनिट्स बनाने का सपना देख रही है, इसका मतलब आपको अपना आउटपुट 50% बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, आपको अपना आउटपुट 50% बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, पर अभी आप अमाउंट और ये परसेंटेज के कॉलम में कुछ ना लिखें, ठीक है। आराम से सारी बात समझते हैं। अब देखिएगा मैं आगे क्या लिख रहा हूं। सेल्स, मैं ये एक एजम्पशन ले रहा हूं कि जो मेरा सेलिंग प्राइस है उसका रेट दस रुपए, तो अगर मैं एग्जिस्टिंग सिचुएशन में दस हजार यूनिट बेचता हूं, आप इसको साथ साथ लिखिए, तो इसका मतलब इस समय आपकी सेल है एक लाख रुपए। फ्यूचर में आपकी सेल कितनी हो जाएगी? आपका जवाब है डेढ़ लाख रुपए। बहुत अच्छे। बताओ सेल कितनी इंक्रीज हो गई? आपने जवाब दिया पचास हजार। बताइए सेल कितने परसेंटेज इंक्रीज हो गई? आपने जवाब दिया पचास परसेंट। तो जो एजम्पशन आपके सामने, जो एग्जाम्पल आपके सामने है, वो आपकी सेल को फिफ्टी परसेंट बढ़ा रहा है। वेरी गुड जी। आप जानते हो इसमें से हम क्या माइनस करेंगे? वेरिएबल कॉस्ट। तो वेरिएबल कॉस्ट को मैं अपनी तरफ से एज्यूम कर लेता हूं। वेरिएबल कॉस्ट को आप अच्छी तरह समझते हैं। Let us assume this is at rate of rupees four per unit. तो एग्जिस्टिंग सिचुएशन में दस हजार यूनिट की वेरिएबल कॉस्ट कितनी हो गई? आपका जवाब होना चाहिए चालीस हजार। नई सिचुएशन में पंद्रह हजार यूनिट की वेरिएबल कॉस्ट कितनी हो गई? आपका जवाब होना चाहिए साठ हजार। माफी चाहूंगा, साठ हजार, चार रुपए के हिसाब से। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी वेरिएबल कॉस्ट कितनी इंक्रीज हो रही है, ट्वेंटी थाउजेंड, और कितना वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है इसको परसेंटेज में बताए, तो आपका जवाब फिर वही है पचास परसेंट। तो सेल फिफ्टी परसेंटेज क्या बढ़ी, वेरिएबल कॉस्ट भी फिफ्टी परसेंटेज बढ़ गया। आप सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करें, इससे आपको क्या पता चल जाएगा? कंट्रीब्यूशन। वेरी गुड। चलिए आप जैसी वेरिएबल कॉस्ट माइनस करते हैं, कंट्रीब्यूशन कितना आ गया? रुपीस सिक्सटी थाउजेंड। अच्छा, नई सिचुएशन में यही कंट्रीब्यूशन कितना हो गया? नाइन्टी थाउजेंड। सिक्सटी थाउजेंड का नाइन्टी थाउजेंड हो गया, कंट्रीब्यूशन कितना बढ़ गया? आप कहेंगे तीस हजार। ओके, और कितने परसेंटेज बढ़ गया? आप कहेंगे फिफ्टी परसेंट। बच्चों, इससे पहले कि मैं एग्जाम्पल आगे बढ़ाऊं, आपने ऑब्जर्व किया कि सेल्स, वेरिएबल कॉस्ट, कंट्रीब्यूशन तीनों का परसेंटेज इंक्रीज एक जैसा था।
अब आप खुद सोचिए, क्या LEVERAGE का चैप्टर इसलिए पढ़ाया जा रहा है कि आपको यह पढ़ाया जाए कि ये भी 50% चेंज, ये भी 50%, ये भी 50%, जबकि हम आपको शुरू से कह रहे हैं LEVERAGE का ऑब्जेक्टिव क्या है कि एक वेरिएबल में छोटा सा चेंज होता है, दूसरे वेरिएबल में बड़ा चेंज होता है। अगर चेंज सेम है तो यह LEVERAGE के पढ़ने का ऑब्जेक्टिव नहीं है। तो LEVERAGE के पढ़ने के ऑब्जेक्टिव को मैं कैसे समझाऊं, मैं आपको बताता हूं। अब जैसे ही आप इसमें से फिक्स कॉस्ट माइनस करेंगे, आप इसमें से फिक्स कॉस्ट माइनस करिए, आपको पता चल जाएगा कि LEVERAGE के पढ़ने का ऑब्जेक्टिव क्या है। उसके लिए फिक्स कॉस्ट कुछ एज्यूम कर लें, अपने आप फिक्स कॉस्ट कुछ एज्यूम कर लेते हैं। चलिए जैसे मान लेते हैं कि कंपनी का फिक्स कॉस्ट है 50,000 और फिक्स कॉस्ट तो चूंकि फिक्स कॉस्ट है तो इसने तो सेम ही रहना है, इसमें कोई चेंज तो होगा नहीं। तो जैसे ही आप कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट, मेरा मतलब है EBIT कैलकुलेट करते हैं, तो आप पाते हैं कि अभी जो कंपनी का प्रॉफिट है वो है 10,000। फ्यूचर सिचुएशन में जो कंपनी का प्रॉफिट हो जाएगा वो हो जाएगा 40,000। तो इसका मतलब प्रॉफिट कितना इंक्रीज हो गया, 30,000। ध्यान देने लायक बात यह है, कंट्रीब्यूशन भी 30,000 इंक्रीज हुआ था, लेकिन जब कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज निकाला गया था तो 50% आया था। लेकिन यही, यही जो प्रॉफिट 30,000 बढ़ा है और पहले प्रॉफिट 10,000 था, आप इसमें क्या 300% का चेंज ऑब्जर्व करते हैं कि नहीं? Isn't it 300%? My goodness, आप ऑब्जर्व करिए, सेल्स का 50% चेंज अल्टीमेटली प्रॉफिट के 300% चेंज के लिए रेस्पॉन्सिबल पाया गया। इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि नहीं? यही तो हम जानना चाहते हैं कि आखिरकार ये कंसेप्ट है क्या। तो सुनिए, अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं इसके नीचे लिख रहा हूं DOL, degree of operating leverage, percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. आप कहेंगे जो एग्जाम्पल हमने प्रोड्यूस किया उसमें EBIT में चेंज हुआ 300 परसेंटेज, सेल्स में चेंज हुआ 50 परसेंटेज। 300 को 50 से आपने डिवाइड करा, या तो आप इसको सिर्फ लिख लीजिए 6, या फिर आप इसको लिख लीजिए 6 रेशो 1, या फिर आप इसको लिख लीजिए सिक्स टाइम्स। जैसा आपको ठीक लगे आप अपनी बात को उसी ढंग से बता दीजिएगा, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता जी। खाली सिक्स कहें, सिक्स रेशो वन कहें, सिक्स टाइम्स कहें। तो अगर कोई कंपनी आपको यह कहे, मान लीजिए आप इंटरव्यू में गए, कंपनी ने कहा, कंपनी के मैनेजर ने कहा कि हमारा ऑपरेटिंग LEVERAGE सिक्स है, इसका मतलब बताइए, तो आप कहेंगे इसका मतलब साफ है, अगर आपके सेल में एक परसेंटेज का चेंज आ जाए तो आपके प्रॉफिट में छह परसेंटेज का चेंज आएगा। तो सेल का चेंज कितना छोटा सा और प्रॉफिट का चेंज कितना बड़ा। इसी पर्पस को ध्यान में रखते हुए LEVERAGE नाम का कंसेप्ट आपको पढ़ाया जा रहा है। ऑब्वियसली हम इस समय थ्योरी का नोट लिख रहे हैं ना, पेज नंबर वन पॉइंट टू पर, पेज नंबर वन पॉइंट टू पर। चलिए इसी में रहिएगा और पॉइंट नंबर फोर लिखेगा। पॉइंट नंबर फोर की हेडिंग मैंने डाली है कंक्लूजन। बच्चों आपको ये थ्योरी का नोट याद करने में परेशानी भी नहीं होगी। पहले में आपने फार्मूला लिखा, दूसरे में आपने ऑब्जेक्टिव लिखा, तीसरे में आपने एग्जाम्पल के थ्रू अपनी बात को समझाया, चौथे में आप कंक्लूजन एस्टेब्लिश कर रहे हैं ताकि LEVERAGE का, ऑपरेटिंग LEVERAGE का कंसेप्ट समझाया जा सके। आप इसको कैसे लिखेंगे सुनिएगा। DOL of six times as computed above implies that, इससे क्या पता चलता है, वन परसेंट change in sales will produce six percent change in EBIT। ठीक है ना? तो सेल का चेंज छोटा पर EBIT का चेंज बड़ा, यह है LEVERAGE का कंसेप्ट। आगे बढ़ते हैं। This change may be favorable as well as unfavourable. आप मेरा पॉइंट समझ रहे हैं? ये जो चेंज आप लेकर आए हैं, ये चेंज हमेशा फेवरेबल हो जरूरी नहीं है। आप इसको ऐसे सोचिए, सेल बढ़ी, प्रॉफिट इतना ज्यादा बढ़ गया, अच्छा लग रहा है। अब आपको थोड़ा बुरा लगेगा अगर मैं कहूं सेल थोड़ी सी घटी पर प्रॉफिट ज्यादा घट गया। तो ये जो चेंज हो रहा है ये चेंज फेवरेबल भी हो सकता है और ये चेंज अनफेवरेबल भी हो सकता है, ठीक है ना। ओके, आप इसी के आगे लिखिएगा, it is to be noted that, it is to be noted that DOL यानी degree of operating leverage arises due to, arises due to fixed cost. बच्चों अब ये बात आपको सुनने में बड़ी अजीब लगेगी, पर आप मानिए कि स्टेटमेंट एकदम परफेक्ट है। ऑपरेटिंग LEVERAGE है क्यों? क्योंकि इसके पीछे जो रीजन है वो रीजन है फिक्स्ड कॉस्ट। मैं इस बात को प्रूव कर सकता हूं, जरा इधर आइएगा, आराम से सोचिए मैं क्या कहना चाहता हूं, आराम से सोचिए कि मैं क्या कहना चाहता हूं। सुनिए, यहां सेल का चेंज कितना है? 50%, वेरिएबल कॉस्ट का चेंज 50%, कंट्रीब्यूशन का चेंज 50%। बच्चों यहां तक तो LEVERAGE एग्जिस्टेंस में आए ही नहीं, तो LEVERAGE एग्जिस्टेंस में आखिरकार क्यों आया? इसका रीजन समझिए। इसका रीजन है फिक्स्ड कॉस्ट। चूंकि फिक्स्ड कॉस्ट फिक्स्ड है, इसमें कोई चेंज नहीं आया, तो इसने ऐसे हालात पैदा कर दिए कि ऑपरेटिंग LEVERAGE एग्जिस्टेंस में आ गया। इमेजिन करिए कि कंपनी में फिक्स्ड कॉस्ट होता ही नहीं, कंपनी में फिक्स्ड कॉस्ट जीरो होता, तो जीरो होता, जीरो होता। ऐसी सिचुएशन में यहां कोई चेंज नहीं होता, तो आप ये पाते कि जो कंट्रीब्यूशन का चेंज आया वही चेंज एज इट इज यहां आ जाता और ये 50% का चेंज भी यहीं आ जाता। क्या ये बात आपको सही लगती है कि नहीं? फिक्स कॉस्ट है इसलिए ऐसे हालात बने कि सेल का चेंज कुछ और था और प्रॉफिट का चेंज कुछ और था। अगर कोई ऐसी बिजनेस का एग्जांपल लिया जाए कि जिसमें फिक्स कॉस्ट होता ही नहीं है, तो वहां पर जितने परसेंटेज सेल बनेगा उतना ही परसेंटेज चेंज प्रॉफिट में भी आएगा, तो वहां पर फिर LEVERAGE, ऑपरेटिंग LEVERAGE एग्जिस्टेंस में नहीं आएगा। तो मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू एकदम वैलिड है जब मैं ये कहता हूं कि ऑपरेटिंग LEVERAGE इसलिए है क्योंकि फिक्स कॉस्ट है। फिक्स कॉस्ट अगर नहीं होता तो जितना परसेंटेज सेल्स में आता उतना ही परसेंटेज प्रॉफिट में भी आ जाता। क्या यह बात सच है कि नहीं? तो इसीलिए यह हमारी स्टेटमेंट 100% ट्रू है कि ऑपरेटिंग LEVERAGE इसलिए एग्जिस्टेंस में आता है क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट का सेम रहना उसको एग्जिस्टेंस में लाने में उसकी मदद करता है। खैर, अब आप इसी पेज पर रहेगा और पॉइंट नंबर फाइव लिखेगा, पॉइंट नंबर फाइव लिखेगा आराम से। Point number five, point number five है अल्टरनेटिव फार्मूला। मेरे प्यारे बच्चों, ऑपरेटिंग LEVERAGE कैलकुलेट करने का ना हमारे पास एक और फार्मूला, एक और फार्मूला है। वो दूसरा वाला फार्मूला हमारे लिए काफी काम का साबित होता है। हालांकि अभी आपके दिमाग में एक खिचड़ी पकेगी कि यार ये दूसरा वाला फार्मूला बनकर कैसे आया, पर पहले मुझे लिखने तो दीजिए। Degree of operating leverage is equal to existing contribution divided by existing EBIT. अब बच्चों मैं ना आपकी रगरग से वाकिफ हूं। आप ये कह सकते हैं सर दूसरा वाला फार्मूला समझ में नहीं आया, तो बच्चों आप मुझे थोड़ा सा टाइम दो। मैं चाहता हूं कि पहले मैं आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन में ले आऊं, क्योंकि आपने बहुत सारी थ्योरी बर्दाश्त कर ली। आज की क्लास लगभग दो घंटे से ज्यादा हो चुकी है और मैंने आपको एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं कराया, इसलिए आप मन में मुझे गालियां दे रहे हैं कि सर प्रैक्टिकल क्वेश्चन कब कराओगे। तो यार आप मुझे पहले प्रैक्टिकल क्वेश्चन कराने दो, फिर आपके दिमाग में जो सवाल है ना कि ऑपरेटिंग LEVERAGE का अल्टरनेटिव फार्मूला कहां से बन कर आया, मैं इसके बारे में भी आपसे बात कर लूंगा। लेकिन पेज नंबर 1.2 के थ्योरी के नोट को कंप्लीट करें, आप अपनी मेन कॉपी में वापस आएं और मैं कम से कम आज की क्लास में एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन तो करा लूं भाई। आप क्लास नंबर वन अटेंड करने के बाद दुनिया को यह तो बोल सके कि हां पहली क्लास में एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन तो कम से कम कराया गया था, ठीक है ना? वेरी गुड जी। और वो एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन कहां पर है? आपकी बुक आपके सामने है, मेरे पास भी बुक है। ओके, पेज नंबर 1.7 है ही। <clears throat> पेज नंबर 1.7 है ही LEVERAGE ANALYSIS main practical question, question number 1, और ये क्वेश्चन स्क्रीन पर मैं आपके सामने ला चुका हूं। Page number 1.7, question number 1। A well established company is considering purchase of, purchase of one of the following two companies. तो भैया हम दो कंपनी है, कंपनी एक्स कंपनी वाई, इन दोनों को खरीदना चाहते हैं। अच्छा, कंपनी कैसे खरीदी जाती है भाई? कंपनी कैसे खरीदी जाती है? कंपनी किवें खरीदी जाती है? आप कंपनी के शेयर्स खरीद लो, कंपनी के 100% शेयर खरीद लो, सारी कंपनी आपकी हो गई। कंपनी के 50% शेयर खरीद लो, आधी कंपनी आपकी हो गई। कितना आसान काम है यार। खैर, आप देखते हैं ये जो दोनों कंपनियों की सेल्स की इंफॉर्मेशन हमने आपको बताई, और हम क्या देख रहे हैं इस समय दोनों कंपनियों की सेल इक्वल है, 30 लाख रुपए। तो आप ये कह सकते हो दोनों कंपनियां एक जैसी हैं, दोनों की सेल 30 लाख। हम कहेंगे लो बताओ, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का स्टूडेंट ऐसी बात कहेगा तो अच्छा लगेगा? अगर आप कंपनी के शेयर होल्डर बनते हो तो कंपनी क्या आपको सेल में हिस्सा देती है? नहीं ना। तो फिर आप ऐसा क्यों कहते हो कि सेल तो इक्वल ही है? क्यों? सेल से आपको क्या लेना देना, कंपनी आपको प्रॉफिट में हिस्सा देती है। तो आप अपना कंक्लूजन सेल के बेसिस पर नहीं दे सकते, आपको अपना कंक्लूजन प्रॉफिट के बेसिस पर देना पड़ेगा। कुछ गलत बात कह रहा हूं क्या? नहीं ना। तो, तो इस तरीके के कंक्लूजन को जल्दबाजी में एस्टेब्लिश ना करें। खैर, फिर वेरिएबल कॉस्ट है, कंपनी एक्स की अपनी वेरिएबल कॉस्ट है और कंपनी वाई की अपनी वेरिएबल कॉस्ट है। जो डिटेल्स आप ध्यान से पढ़े आपको आसानी से समझ में आ रहा है। वेरिएबल कॉस्ट माइनस करने के बाद फिर यह है कंट्रीब्यूशन। फिर उन्होंने अपनी अपनी फिक्स कॉस्ट माइनस करी, दोनों को अपना अपना ऑपरेटिंग प्रॉफिट पता चल गया, यानी ईबीआईटी। वेरी गुड। आप क्या चाहते हैं? नंबर वन, वो कहते हैं आप एक इनकम स्टेटमेंट बनाएं दोनों कंपनियों की, ताकि दोनों कंपनियों की जो सेल है वो सेल कितनी बढ़ जाए, 20%। मान लो दोनों कंपनियों की सेल 20% बढ़ी, तो बताइए दोनों कंपनियों की इनकम स्टेटमेंट कैसे बनेगी। अच्छा जी, काम हो जाएगा। फिर वो कहते हैं कि आप इन दोनों कंपनियों के ऑपरेटिंग LEVERAGE की डिग्री कैलकुलेट करके बताएं और आखिर में बताएं कि आपका फैसला क्या है कि कोई इन्वेस्टर कंपनी एक्स को खरीदने में ज्यादा इंटरेस्टेड होगा या कंपनी वाई को खरीदने में ज्यादा इंटरेस्टेड होगा। ठीक है जी, सवाल अपने को समझ में आ गया है। आइए शुरू करते हैं। Answer to question number 1।
ठीक है जी, वेरी गुड। और क्वेश्चन नंबर वन की जो पहली रिक्वायरमेंट है जिसमें वो आपसे इनकम स्टेटमेंट बनवाना चाहते हैं, ठीक है जी, काम हो जाएगा, इनकम स्टेटमेंट बन जाएगी। और जब आप इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे तो ऑब्वियसली आपके दिमाग में बात आएगी ना कि कॉलम्स कैसे बनेंगे भाई। ठीक है जी, कॉलम्स बना लेते हैं। पर्टिकुलर्स, ठीक है ना, ये लाल रंग स्क्रीन पर सही आ रहा है, ठीक है जी, very good. Company X at present, फिर उसके बाद प्रपोज्ड। बच्चों उसी तरीके से मैं थोड़ा सा अगर आगे बढ़ूं, मैं पूरी स्क्रीन इस्तेमाल करना चाहूंगा। कंपनी वाई, और कंपनी वाई में भी एट प्रेजेंट और प्रपोज्ड। अच्छा, जब मैं टर्म यूज करता हूं प्रपोज्ड तो मेरा मतलब क्या है? जब मैं टर्म यूज करता हूं प्रपोज्ड तो मेरा मतलब क्या है? हाँ जी, क्योंकि क्वेश्चन कहता है कि आपकी सेल 20% बढ़ रही है, तो सेल का 20% बढ़ जाना यह प्रपोज सिचुएशन है। आइए सिचुएशन को आराम से समझते हैं। तो देखिए मैं सबसे पहले क्या लिख रहा हूं, sales. Very good. Company X कहती है कि इस समय हमारी सेल कितनी है, 30 लाख रुपए। कंपनी वाई कहती है कि इस समय हमारी सेल कितनी है, 30 लाख रुपए। बहुत अच्छे, आपको यह मैसेज दिया जा रहा है कि दोनों कंपनियों की सेल बढ़ जाएगी 20%, तो दोनों कंपनियों की सेल कितनी हो जाएगी, 36 लैक्स। मैं फिर से कह रहा हूं कि अगर आप सेल्स मैनेजर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तो आपको लगेगा दोनों कंपनियां एक जैसी, क्योंकि दोनों की सेल इक्वल है। लेकिन यह फैसला सेल्स मैनेजर नहीं ले रहा है, यह फैसला फाइनेंस मैनेजर ले रहा है, जो कंपनी के शेयर होल्डर्स की बेनिफिट की सिचुएशन को लाना चाहता है। इसलिए उसका फैसला प्रॉफिट पर बेस्ड होगा, सेल्स पर नहीं। अब एक काम करते हैं, प्रॉफिट पर कैसे पहुंचा जाए आप जानते ही हैं। उसके लिए पहला काम क्या होता है, आपको वेरिएबल कॉस्ट माइनस करनी है। हो जाएगा जी। कंपनी एक्स की वेरिएबल कॉस्ट इस समय कितनी है? Ten lakh fifty thousand. Company Y की वेरिएबल कॉस्ट इस समय कितनी है? Nineteen lakh fifty thousand. आप वेरिएबल कॉस्ट की नेचर को अच्छी तरह समझते हैं। जितने परसेंटेज सेल बढ़ती है मेरे प्यारे बच्चों, उतने परसेंटेज वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ जाना चाहिए। अगर अभी वेरिएबल कॉस्ट है दस लाख पचास हजार, बीस परसेंट अगर ये बढ़ जाए तो वेरिएबल कॉस्ट कितनी हो जानी चाहिए? आप कहेंगे twelve lakh sixty thousand. Similarly अगर अभी वेरिएबल कॉस्ट है उन्नीस लाख पचास हजार, तो ट्वेंटी परसेंट बढ़कर ये कितनी हो जानी चाहिए? आप कहेंगे twenty three lakhs forty thousand. Very good, बहुत अच्छे। अब हम एक काम करते हैं, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट हम जैसे ही माइनस करेंगे तो जो अमाउंट आएगा उसको हम क्या नाम देंगे? कंट्रीब्यूशन ही कहेंगे ना। बहुत अच्छे। सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करिए, अभी आपका कंट्रीब्यूशन कितना है? उन्नीस लाख पचास हजार। प्रपोज सिचुएशन में कितना हो जाएगा? आप कहेंगे तेईस लाख चालीस हजार। यहां पर आए, अभी आपका कंट्रीब्यूशन है दस लाख पचास हजार। बहुत अच्छे। कंपनी वाई के केस में यह कितना हो जाएगा? ये हो गया आपका थर्टी एट, अरे कितना आ गया, sixty thousand, twelve lakh sixty thousand, yes, तो ये आ गया twelve lakh sixty thousand. Okay, twelve lakh sixty thousand आपका कंट्रीब्यूशन आ गया। चलिए अब आप इसमें से माइनस करिएगा फिक्स्ड कॉस्ट। अब हम इसमें से फिक्स्ड कॉस्ट माइनस करें। बच्चों जो फिक्स्ड कॉस्ट है वो तो फिक्स्ड कॉस्ट है, वो उतनी रहेगी। फिक्स्ड कॉस्ट जो है कंपनी एक्स कहती है कि पहले भी सोलह लाख पचास हजार है, वो बाद में भी सोलह लाख पचास हजार ही रहेगी ऑब्वियसली।
अच्छा, कंपनी वाई की फिक्स कॉस्ट पहले है सेवन लाख एट्टी थाउजेंड, तो ये सेवन लाख एट्टी थाउजेंड ही रहेगी ना। वेरिएबल कॉस्ट की तो नेचर ही यही होती है, फिक्स कॉस्ट की तो नेचर ही यही होती है। आप कंट्रीब्यूशन में से जैसे फिक्स कॉस्ट माइनस करेंगे आपको पता चलेगा ईबीआईटी। ठीक है, आप ईबीआईटी कैलकुलेट कर ले। अच्छा, कंपनी एक्स का ईबीआईटी इस समय कितना है? तीन लाख रुपए, तीन लाख रुपए। अब ट्वेंटी थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड में से आप सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड माइनस करें तो ये आपका ईबीआईटी कितना आ गया? Six lakh ninety thousand. Six lakh ninety thousand आ गया जी, वेरी गुड। उसी तरीके से जो कंपनी वाई है उसमें आप कंट्रीब्यूशन में से फिक्स कॉस्ट जैसे ही माइनस करते हैं तो ये आ गया टू लाख सेवेंटी थाउजेंड। ये तो खैर क्वेश्चन में वैसे भी गिवन है। और अगर आप बारह लाख साठ हजार में से सात लाख अस्सी हजार माइनस करते हैं तो आपका प्रॉफिट आ गया फोर लाख एट्टी थाउजेंड। ठीक है जी, वेरी गुड। अच्छा, ये आप लोगों ने सेल से शुरुआत करी और आप ईबीआईटी तक पहुंचे। अब एक छोटा सा काम करेगा, आप मुझे बताइएगा, सोच के बताइएगा, परसेंटेज इंक्रीज इन ईबीआईटी। बच्चों कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से सोचिए। Percentage increase in EBIT, calculation को आराम से लाइए। देखिए अभी ईबीआईटी तीन लाख है, वो छह लाख नब्बे हजार हो गया। सोचो कितना बढ़ गया, तीन लाख नब्बे हजार बढ़ गया। अगर मैं उसको तीन लाख से डिवाइड करता हूं तो क्या ये परसेंटेज एक सौ तीस परसेंटेज आता है कि नहीं? बताओ बताओ। अगर ईबीआईटी तीन लाख से छह लाख नब्बे हजार हो जाता है तो क्या इसमें एक सौ तीस परसेंटेज का इंक्रीज है? यस, ऑब्वियसली। अब आप इधर आइए, जो ईबीआईटी पहले दो लाख सत्तर हजार था वो चार लाख अस्सी हजार हो गया। बताओ ये कितना बढ़ गया? दो लाख दस हजार बढ़ गया, डिवाइडेड बाय दो लाख सत्तर हजार, ये कितने परसेंटेज बढ़ गया? Seventy seven point seven eight percentage. तो मैं क्या कहना चाहता हूं सुनिए, सेल इक्वली बढ़ी ट्वेंटी परसेंट, यहां भी 20%, वहां भी 20%, लेकिन कंपनी का प्रॉफिट का परसेंटेज इक्वली नहीं बढ़ा है, इसीलिए ऑपरेटिंग LEVERAGE कंसेप्ट पिक्चर में आया। अब ये आपने क्या करा, आपने क्वेश्चन के फर्स्ट पॉइंट को सॉल्व करा, जिसमें आपने बताया कि कंपनी एक्स और कंपनी वाई की जो एग्जिस्टिंग सिचुएशन है और अगर उसमें 20% सेल बढ़ जाए तो उनकी फ्यूचर सिचुएशन कैसे बनकर आएगी। मेरे ख्याल से प्रेजेंटेशन बड़े जस्टिफाइड लेवल पर हमने सॉल्व करा है। अब हम एक काम करें, अब हम इस क्वेश्चन के सेकंड पॉइंट पर आ जाएं। क्वेश्चन का सेकंड पॉइंट क्या है? वो कहते हैं कि आप कैलकुलेट करके बताएं डीओएल। ये पूछा गया ना, हम कहेंगे डीओएल का कंसेप्ट तो हम पढ़ चुके, हमने अभी तो बताया था कि डीओएल किसे कहते हैं, percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. This is the concept. DOL, percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. पहले कंपनी एक्स की तरफ आए, आपने कहा कि जो सिचुएशन हमारे सामने है उसमें कंपनी एक्स में ईबीआईटी में 130% का चेंज आ गया, जबकि सेल में चेंज आया था सिर्फ 20%। इसका मतलब क्या है कि ये जो रिलेशनशिप आता है, ये रिलेशनशिप है 6.5 टाइम्स का। आप इसको सिर्फ 6.5 भी कह सकते हैं या फिर आप इसको 6.5 रेशो 1 भी कह सकते हैं। उसी तरीके से जब मैं आपसे पूछता हूं कि कंपनी वाई में ये चेंज कितना है, तो आप कहेंगे 77.78% का चेंज ईबीआईटी में आया और आप कहेंगे 20% का चेंज सेल्स में आया। सो 77.78 डिवाइडेड बाय 20, क्या ये है 3.89 टाइम्स। कितना सिंपल कंसेप्ट है, आपको बहुत आसानी से समझ में आ रहा है। अच्छा, अब वो जो अल्टरनेटिव फार्मूला था, मैं जरा उसकी तरफ आपका ध्यान लाऊं। अगर मैं यही LEVERAGE अल्टरनेटिव फार्मूले से कैलकुलेट करता तो वो कैलकुलेशन कैसे होती? ओके, आप लिखेंगे अल्टरनेटिवली जो दूसरा फार्मूला मैंने आपको बताया था वो फार्मूला कौन सा था? Existing contribution divided by existing EBIT। यही फार्मूला था ना, कंट्रीब्यूशन जो पुरानी सिचुएशन का डिवाइडेड बाय ईबीआईटी पुरानी सिचुएशन का। अब फिर आपके दिमाग में बात आई कि सर ये इस फार्मूले का लॉजिक हमको नहीं मालूम। प्यारे अभी बताते हैं, मैं आपको आज की क्लास में बताऊंगा, पक्का बताऊंगा कि ये फार्मूला बेसिकली क्या है, पर पहले मुझे कैलकुलेट तो करने दो। कंपनी एक्स, अच्छा जी थोड़ा सा ऊपर चले, देखो ये कंपनी एक्स का एग्जिस्टिंग कंट्रीब्यूशन है नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये एग्जिस्टिंग ईबीआईटी है थ्री लाख। क्या मैं ठीक कह रहा हूं? ओके, नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड एंड थ्री लैक्स। इधर आइए, जब मैं नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड को थ्री लाख से डिवाइड करता हूं, क्या आपका जवाब सिक्स पॉइंट फाइव आता है कि नहीं आता? लॉजिक बस अभी आ रहा है जी थोड़ी देर में, आंसर सेम आया कि नहीं आया? अब मैं आपका ध्यान कंपनी वाई पे लाता हूं। आप ऐसे क्वेश्चन में देख सकते हैं आपका जो एग्जिस्टिंग कंट्रीब्यूशन है वो है टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड डिवाइडेड बाय जो आपका एग्जिस्टिंग ईबीआईटी है वो है टू लाख सेवेंटी थाउजेंड। एकदम सही है जी। अच्छा चलो डिवाइड करो, वैसे मैं जानता हूं कि आपका आंसर क्या है। क्या ये आपका आंसर थ्री पॉइंट एट नाइन आया कि नहीं आया? अब देखो इस क्वेश्चन का एक थर्ड पॉइंट रह गया है, मैं पहले उसका आंसर लिखवा देता हूं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आखिरकार ये दूसरा वाला फार्मूला किस तरीके से एग्जिस्टेंस में आया है। पर पहले मैं जरा क्वेश्चन नंबर वन के आंसर को कंप्लीट करवा दूं, है ना, ज्यादा टाइम नहीं बचा हुआ भाई। अब सवाल यह पूछा जा रहा है कि आप अगर इन्वेस्टर हैं तो आप कौन सी कंपनी का शेयर खरीदना चाहेंगे। आइए रिक्वायरमेंट नंबर थ्री की तरफ चले। रिक्वायरमेंट नंबर थ्री आप लिखेंगे DOL of company X is 6.5, which implies that 1% increase in sales will produce 6.5% increase in EBIT. सही बात है ना? यही अगर मैं कंपनी Y के बारे में कहता तो जवाब होता सिर्फ 3.89। तो बच्चों आप अपना प्रॉफिट ज्यादा बढ़ाओ यार, आप अपना प्रॉफिट ज्यादा बढ़ाओ, तो आप लिखेंगे hence it is advised to purchase the shares of company X. It is advised to purchase the shares of company X if the future favorable situation, the future favorable situation is anticipated. Future favorable situation is anticipated regarding the sales. मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप ऐसा सोचते हो कि आने वाला समय बहुत अच्छा है, कंपनियों की सेल बढ़ेगी, तो फिर कंपनी एक्स में दाव लगा दीजिए, क्योंकि कंपनी एक्स की सेल अगर एक परसेंटेज बढ़ी तो प्रॉफिट साढ़े छह परसेंटेज बढ़ेगा और आपको तो प्रॉफिट ही मिलना है। आपको जी वाई में क्यों नहीं जा रहे? क्योंकि वाई में सेल अगर एक परसेंटेज बढ़ेगी तो प्रॉफिट सिर्फ 3.89% ही बढ़ेगा। अच्छा, अगर आपको ऐसा लगता है, हालांकि वो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है कि सेल बढ़ रही है, अगर आपको ऐसा लगता है कि आने वाला पीरियड खराब है, डिप्रेशन का टाइम चल रहा है और कंपनियों की सेल गिर सकती है, तो फिर आप बड़े LEVERAGE को ना अच्छा मत बोलिएगा, आप कहिएगा कि एक्स में बिल्कुल पैसा मत लगाओ, क्योंकि अगर सेल गिर गई एक परसेंट, प्रॉफिट गिर जाएगा साढ़े छह परसेंट। ना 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 ना, कंपनी एक्स से दूरी बना के रखो। ऐसी सिचुएशन में अगर आपको शेयर खरीदना ही है तो उस कंपनी का शेयर खरीदे कि जिसमें गिरावट कम होगी। अगर कोई आपको यह कहे कि आपको खाई या कुएं में से किसी एक में कूदना ही पड़ेगा, तो आप उसी को सेलेक्ट करोगे जिसमें गहराई कम होगी। वैसे अच्छा यह कि उसमें कूदा ही ना जाए, लेकिन अगर जबरदस्ती करी जाए तो हम वो काम करेंगे जिसमें चोट हमको कम लगेगी। पर यहां एग्जाम्पल बेसिकली सेल के बढ़ने का था, इसलिए मैंने कहा कि आप कंपनी एक्स का शेयर खरीदें क्योंकि उसमें ऑपरेटिंग LEVERAGE ज्यादा है। अगर उसमें सेल सिर्फ एक परसेंटेज बढ़ती है तो प्रॉफिट साढ़े छह परसेंटेज बढ़ेगा, जो वाई के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा है। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर वन तो मेरी तरफ से हो गया है। अब आज की क्लास कंक्लूड करने से पहले एक छोटा सा काम कर लेते हैं। आप में से कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो ये कहते हैं कि ऑपरेटिंग LEVERAGE का जो पहला फार्मूला है वो सही है, वो कंसेप्ट को अच्छे ढंग से समझा रहा है, लेकिन आपने जो दूसरा वाला फार्मूला लगाया है ऐसा लगता है कि आप हमको रट्टा लगवाने की कोशिश कर रहे हैं, हम दूसरे वाले फार्मूले को ऐसे नहीं मानेंगे। तो कोई नहीं यार, अब उन बच्चों से भी बात कर ली जाए। आखिर में, क्लास के आखिर में मैं आपको बता देता हूं कि ऑपरेटिंग LEVERAGE का दूसरा वाला फार्मूला कैसे बनकर आया है। फिर आज की क्लास हम कंक्लूड कर देंगे। हां जी, तो लिखना शुरू करें कि दूसरा वाला फार्मूला कैसे बनकर आया है। आप कह रहे सर पहला वाला फार्मूला तो ठीक है, percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. आपको इस फार्मूले पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं है क्योंकि ये ऑफ कोर्स कंसेप्ट है ऑब्वियसली। अच्छा, मैं आपको बता दूंगा कि फार्मूला कैसे बनकर आया, पर मेरी एक छोटी सी शर्त है। आप में से वो स्टूडेंट जो फाउंडेशन के बाद सीधे ग्रुप टू में आ गए, भैया एक कैलकुलेशन ऐसी है जिसमें उनको परेशानी हो सकती, पर जो ग्रुप वन से आए हैं ऑब्वियसली 99% स्टूडेंट सीधा ग्रुप वन के बाद ही ग्रुप टू में आते हैं, उनको इस कंसेप्ट को समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि वो मार्जिनल कॉस्टिंग का चैप्टर पढ़कर आए हैं। तो सुनिएगा, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी, इसको मैथमेटिकली मैं कैसे लिख सकता हूं? Change in EBIT divided by existing EBIT multiplied with 100। बताओ ठीक लिखा ना? क्या कंसेप्ट है? कितना ईबीआईटी बढ़ गया, चेंज हो गया, और पुराना ईबीआईटी कितना था, अगर इसको 100 से मल्टीप्लाई करें तो परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी आता है। बहुत अच्छे। उसी तरीके से change in sales divided by existing sales multiplied with 100। ये तो एकदम लड्डू कंसेप्ट हो गया, बड़ी आसानी से आपको समझ में आ गया। 100 100 कैंसिल हो गया जी, मारो गोली इसको। अब सोचिए ये आगे कैसे बढ़ता है। Change in EBIT divided by existing EBIT, सही है जी। अब ये जो डिनोमिनेटर में है, अगर मैं इसको आगे ले जाऊं तो ये उल्टा हो जाएगा, एग्जिस्टिंग सेल्स ऊपर आ जाएगा, divided by change in sales नीचे आ जाएगा। भाई इतना तो एलिमेंट्री मैथमेटिक्स आप समझते ही हैं कि जो मैंने लिखा है ठीक लिखा है, ठीक है ना? वेरी गुड जी। बस अब दो स्टेप और है, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा जी। हम्म, अब देखो मैं क्या करने वाला हूं, ये जो एग्जिस्टिंग ईबीआईटी है ना, उसको मैं यहां लिख रहा हूं, ये मैंने यहां लिख लिया, वेरी गुड। इधर देखिए चेंज इन ईबीआईटी, ये मैंने यहां लिखा। अब ये चेंज इन सेल्स को क्या मैं यहां लिख सकता हूं, divided by change in sales multiplied with existing sales. भाई जो मुझे मैथमेटिक्स मालूम है उसके हिसाब से सब ठीक है। ये रहा एग्जिस्टिंग सेल्स, ये रहा चेंज इन ईबीआईटी। बस मैंने करा ये है कि जो चेंज इन सेल्स उसको उठा के मैंने यहां लिख दिया। मेरे ख्याल से कोई भी मेरी इस कैलकुलेशन को चैलेंज नहीं कर सकता है, कोई भी इस कैलकुलेशन को चैलेंज नहीं कर सकता है।
अच्छा, अब बच्चों आप में से जो बच्चे मार्जिनल कॉस्टिंग को पढ़कर आए हैं, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि मार्जिनल कॉस्टिंग का पीवी रेशो का फार्मूला क्या होता है? पीवी रेशो मार्जिनल कॉस्टिंग के स्टूडेंट जानते हैं मैं क्या कह रहा हूं? इसका एक फार्मूला होता है कंट्रीब्यूशन बाय सेल्स, पर क्या इसका एक दूसरा वाला फार्मूला भी होता है? Change in profit divided by change in sales. याद करिए ग्रुप वन में आप ये पढ़कर आए हैं, change in profit divide by change in sales. और इसमें प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? प्रॉफिट का मतलब होता है बिजनेस प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट, जिसको ईबीआईटी के नाम से भी जाना जाता है। अब इधर देखिए, चेंज इन ईबीआईटी यानी change in profit, operating profit divide by change in sales. क्या आपको नहीं लगता कि ये पीवी रेशो के इक्वल हो जाएगा? होगा कि नहीं होगा? When PV ratio multiplied with existing sales divided by existing EBIT. Okay, अब जब मार्जिनल कॉस्टिंग इतना रिकॉल कर लिया है तो यह भी रिकॉल कर लो कि अगर पीवी रेशो को सेल्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो कंट्रीब्यूशन आता है कि नहीं आता? So this is existing contribution divided by existing EBIT. अच्छा, ग्रुप टू के स्टूडेंट जो फाउंडेशन से सीधा ग्रुप टू में आए हैं, हो सकता है उनको ये वाला स्टेप समझ में ना आए, लेकिन मैं आपको एक भरोसा दिलाता हूं कि पूरे के पूरे इस चैप्टर में इस फार्मूले के डेरिवेशन पे कोई वन परसेंट बात नहीं करेगा। एग्जाम में यह सवाल कभी जिंदगी में नहीं पूछा जाता कि दूसरा वाला फार्मूला पहले वाले फार्मूले से कैसे खींच कर लाया गया। वो तो जिन स्टूडेंट्स को मार्जिनल कॉस्टिंग की टेक्निक मालूम है, जो जानते हैं कि पीवी रेशो कंसेप्ट क्या होता है, वो जानते हैं कि कैसे सेल्स और पीवी रेशो को मल्टीप्लाई करके कंट्रीब्यूशन लाया जा सकता है। इसलिए इसका एक अल्टरनेटिव फार्मूला है। वो अल्टरनेटिव फार्मूला है existing contribution divided by existing EBIT.
मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हमने पहले आपको इस पेपर से इंट्रोड्यूस करवा के दिया financial management economics for finance. फिर हमने फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पहला चैप्टर शुरू करा जिसका नाम था LEVERAGE ANALYSIS। उस LEVERAGE ANALYSIS में आज हमने दो थ्योरी के नोट लिखे और एक न्यूमेरिकल प्रैक्टिकल क्वेश्चन किया। और आज हमने इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस बिल्कुल भी शुरू नहीं करा। पर अगली क्लास से आप देखेंगे कि हमारी जो क्लास है वो दो हिस्सों में बट जाएगी। पहला हिस्सा जो लगभग डेढ़ घंटे का होगा जिसमें हम लोग फाइनेंशियल मैनेजमेंट पर ध्यान देंगे, और अगला हिस्सा जो इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस का होगा उसको हम लगभग एक घंटे का टाइम देंगे। और इकोनॉमिक्स के सारे के सारे नोट्स आपको इन्हीं बुक में ब्लैंक पेजेस पे लिखने हैं। तो अब हम आज की क्लास को यहीं कंक्लूड करते हैं। मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक good bye, thank you, take care.